एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम क्या है, Pythagoras theorem, ठीक है। तो ये जो आपका लेसन है ना, इसके अंदर दो प्रैक्टिस सेट्स दिए गए हैं, प्रैक्टिस सेट 2.1 और 2.2, ठीक है। दोनों के दोनों बहुत ही आसान है, बहुत ही आसानी से हम ये चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, प्रॉब्लम सेट। तो प्रॉब्लम सेट को भी हम लोग करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे सारी चीज़ें हम करेंगे। सबसे पहले प्रैक्टिस सेट, उसके बाद हम प्रॉब्लम सेट पे चलेंगे, ठीक है। तो चलिए अभी शुरू किया जाए। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं, आज हम करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 2.1। अभी प्रैक्टिस सेट 2.1 पे हम डायरेक्टली नहीं जाएंगे, उसके पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट है जिसे समझना बहुत ज़रूरी है, ओके। क्योंकि जब तक आप इसे नहीं समझोगे तब तक आप प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाओगे, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम बेसिक समझते हैं। तो सबसे पहले क्या है, Pythagoras theorem. तो Pythagoras theorem आप सभी को पता है, पता है कि नहीं? आप लोग सेवन स्टैंडर्ड से सीखते हुए आ रहे हो। चलो एक बार आपको मैं बताती हूँ Pythagoras theorem क्या होता है। जैसे सपोज करिए कि आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये देखो यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल मैं ड्रॉ करती हूँ, नाम क्या ले, एबीसी। चलिए एबीसी ही ले लेते हैं, है ना, हमेशा से तो यही लेते थे, आज भी यही ले लेते हैं। ये जो एंगल बी है ये 90 डिग्री का है, मतलब ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है। और हम जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग Pythagoras theorem का यूज कर सकते हैं, ओके। तो बाय Pythagoras theorem क्या होगा, तो यहाँ पर देखो हाइपोटेनियस क्या है बताना, तो 90 डिग्री के सामने वाला साइड क्या होता है, हाइपोटेनियस, यानी कि ए सी स्क्वायर क्या होगा बताइए, किसके इक्वल होगा, ये जो दोनों साइड्स हैं इनके स्क्वायर के सम के इक्वल होगा, राइट। मतलब A B square plus B C square. समझ में आया आपको? तो ये होता है Pythagoras theorem, जो आप बहुत पहले से सीखते हुए आ रहे हो, है ना, और आप लोग को ये तो एकदम अच्छे से याद ही होगा, राइट। Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग क्या होता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर ये किसके इक्वल होता है, जो रिमेनिंग टू साइड्स होते हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होता है, राइट। क्लियर है आपको? चलिए ये तो समझ गए। अब यहाँ पे हम लोग किसकी बात करेंगे, पाइथागोरियन ट्रिपलेट की बात करेंगे, ठीक है। अब ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट क्या होता है, तो लेट अस सपोज दैट कि आपके पास ना तीन नंबर्स हैं। देखो जैसे यहाँ पर ये मैंने तीन नंबर्स लिखे हुए हैं, 11, 60 और 61, ठीक है। तो इसमें से जो लार्जेस्ट नंबर रहेगा ना, सबसे बड़ा वाला नंबर, ठीक है, अगर उसका स्क्वायर जो बचे हुए दोनों नंबर्स रहेंगे उनके स्क्वायर के सम के इक्वल आता है, तो फिर हम क्या बोलेंगे कि ये तीनों नंबर्स क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर हम बोलेंगे कि ये जो नंबर्स हैं ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है, ओके। तो चलिए चेक करते हैं क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो देखो ये तीनों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है बताइए जरा, 11, 60, 61, which number is greater? So 61 is the largest number, right. तो 61 का स्क्वायर हम करेंगे, 61 का स्क्वायर मतलब 61 का मल्टीप्लाई हमको दो बार करना पड़ेगा। चलिए करते हैं, वन वन ज़ा वन सिक्स ज़ा सिक्स वन ज़ा सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, ओके प्लस कर देते हैं, एक छः छः बारह सात तीन सात दो एक, ठीक है।
Three thousand seven hundred and twenty one. तो ये आ गया लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर, राइट। अब ये जो रिमेनिंग टू नंबर्स हैं इनके स्क्वायर के सम के ये इक्वल होना चाहिए। तो चलो चेक करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे 11 का स्क्वायर करते हैं। 11 का स्क्वायर आप सभी लोगों को पता है 121 होता है, और 60 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो 60 का स्क्वायर होता है सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, यहाँ पे डबल जीरो, थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आएगा। चाहिए तो इधर मल्टीप्लाई करके देखो ना, ऐसे सिक्सटी इंटू सिक्सटी यही आएगा थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब इन दोनों का प्लस करेंगे ना इस प्रकार से, इलेवन स्क्वायर प्लस सिक्सटी का स्क्वायर, तो इलेवन का square one twenty one plus sixty का स्क्वायर कितना आया है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना आएगा एक दो सात तीन, ठीक है। तो जब हमने ये जो रिमेनिंग टू नंबर्स थे इनके स्क्वायर का सम किया तो कितना आंसर आता है three thousand seven hundred and twenty, right. तो लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर, ध्यान से सुनना मेरी बातों को, हाँ, क्योंकि practice set 2.1 में जो आपका पहला क्वेश्चन है ना वो बेस्ड है इसी के ऊपर, इसीलिए इसको समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इन तीनों में लार्जेस्ट नंबर क्या था बताइए, 61 था, तो मैंने यहाँ पे 61 का स्क्वायर किया, कितना आया three thousand seven hundred and twenty one, right. और फिर ये जो दोनों छोटे वाले नंबर्स थे उन दोनों का स्क्वायर करके सम किया तो भी कितना आता है three thousand seven hundred and twenty one. मतलब क्या हुआ इसका, देखो यहाँ पर ग्रेटर नंबर का स्क्वायर ये किसके इक्वल है, जो ये दोनों छोटे वाले नंबर्स हैं इनके स्क्वायर के सम के इक्वल है, यानी कि ये जो तीनों नंबर्स यहाँ पे दिए गए हैं ये क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट, ओके। इसी प्रकार से आपको कैसे भी नंबर दिए रहेंगे, तीन नंबर दिए रहेंगे, आप क्या करोगे, सबसे जो बड़ा वाला नंबर रहेगा उसका स्क्वायर करोगे, राइट, और फिर जो दोनों छोटे वाले नंबर्स रहेंगे उनका स्क्वायर करके सम करोगे। अगर वो दोनों इक्वल आए, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो फिर वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, और अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो फिर वो पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। बस इतना सा ही आपको याद रखना है, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? बहुत ही आसान है, बोल रही हूँ ना, Pythagoras theorem it's very easy, okay. और जो भी इंपॉर्टेंट थियरम वगैरह रहेगा मैं आपको वो भी बताऊंगी, ओके। तो ये चैप्टर नंबर टू आपका बहुत अच्छे से कंप्लीट होगा। चलिए ये समझ में आ गया। अब आगे बताती हूँ आपको, और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है, दो प्रॉपर्टीज है, ठीक है। पहली वाली देखना, property of 30 degree, 60 degree and 90 degree triangle. आपने ऑलरेडी ये पहले सीखा हुआ है, एक बार फिर से आपको रिवाइज करवाती हूँ। देखो यहाँ पर ना आपके पास एक ट्रायंगल है, ये देखिए इस ट्रायंगल का मैंने नाम ले लिया पी क्यू आर, ठीक है। ये है 90 डिग्री का, और ये जो एंगल है ना ये है आपका 60 डिग्री का, और ये है आपका 30 डिग्री का एंगल, ठीक है। तो ये देखो ये ट्रायंगल के अंदर एक एंगल है 30 डिग्री, दूसरा है 60 डिग्री, तीसरा क्या है 90 डिग्री, ओके। तो जब भी आपको ऐसा ट्रायंगल दिया रहेगा तो वहां पे आप कौन सी प्रॉपर्टी लगाओगे, मतलब इसकी प्रॉपर्टी होती क्या है वो हम लोग थोड़ा समझते हैं। तो देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पर मैं लिखती हूँ side opposite to 30 degree angle, side opposite to 30 degree क्या होता है पता है आपको? सुनो, साइड अपोजिट टू 30 डिग्री का मतलब क्या? 30 डिग्री के अपोजिट यानी उसके सामने जो साइड है, ठीक है, वो क्या होगा? तो वो होता है हाफ ऑफ हाइपोटेनियस। घबराइए मत, आराम से बताती हूँ, ठीक है। एक बार मैं आपको फिर से समझाऊंगी। देखो, side opposite to 30 degree, 30 degree के अपोजिट में कौन सा साइड है? क्यू आर है, ठीक है। तो क्यू आर का लेंथ क्या होगा? हाफ ऑफ हाइपोटेनियस। तो इसमें हाइपोटेनियस क्या है बताइए? 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है वही क्या होता है हमारे लिए? हाइपोटेनियस होता है। तो 90 डिग्री के सामने क्या है? पी आर, यानी ये आपका क्या हो जाएगा? हाइपोटेनियस। समझ में आया आपको कैसे किया? तो देखो 30 डिग्री के सामने जो आपका साइड रहेगा, ओके, अगर आपको वो साइड फाइंड आउट करना है, हाइपोटेनियस आपको दिया गया, सुनो बड़े ध्यान से, आपके पास हाइपोटेनियस का जो लेंथ है वो दिया गया है और बोला जा रहा है कि आप ना क्यू आर का लेंथ बताओ, तो फिर कैसे निकालोगे? आप क्या करोगे, यहाँ पर ये वाली प्रॉपर्टी लगाओगे, राइट। क्या लिखोगे? साइड अपोजिट टू 30 डिग्री, यानी कि Q R is equal to half of P R, P R मतलब हाइपोटेनियस, ठीक है। तो सपोज करो कि जो आपका पी आर है वो क्या है, 10 सेंटीमीटर, तो फिर क्यू आर कितना आएगा, हाफ ऑफ 10, यानी कि 5 सेंटीमीटर आ जाएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो इस प्रकार से आपको करना रहेगा, ओके। अभी practice set में आप, अ, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस भी देखोगे, ओके। तो ये तो यहाँ पे पहला वाला है, अभी दूसरा आपको बताती हूँ। देखो साइड अपोजिट टू याद रहेगा ना, प्लीज इसको भूलिएगा नहीं, अच्छे से इसको समझ लीजिए। 30 डिग्री के जो सामने वो हाफ ऑफ क्या होगा, हाइपोटेनियस, ठीक है। और जो 60 डिग्री के सामने होगा वो क्या होगा, लिख करके बताती हूँ ना, side opposite to opposite to 60 degree, ये क्या होता है पता है आपको, root three upon two of hypotenuse, यानी हाइपोटेनियस का क्या होता है, root three upon two, okay. जैसे side opposite to 60 degree, 60 degree के अपोजिट में कौन सा साइड है, पी क्यू है, तो पी क्यू का लेंथ क्या होगा, हाइपोटेनियस का कितना होगा, तो root three upon two of hypotenuse, hypotenuse यानी पी आर। समझ में आया आपको? तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। एक बार फिर से बताती हूँ, सुनना बड़े ध्यान से। अगर आपको इस प्रकार से ट्रायंगल दिया गया है, एक एंगल है 30 डिग्री का, एक है 60 डिग्री का और तीसरा है 90 डिग्री का, ठीक है। तो अगर इस प्रकार से मेजरमेंट दिया गया है तो आप उस ट्रायंगल में ये वाली प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हो, ठीक है। 30 डिग्री के सामने जो साइड रहेगा उसका लेंथ किसके इक्वल होता है, तो one by two of hypotenuse, यानी हाइपोटेनियस का हाफ, ठीक है। और 60 डिग्री के सामने जो आपका साइड रहता है वो क्या होता है, हाइपोटेनियस का root three upon two, okay. तो ये आपको क्या करना है, समझना है, याद करना है, ओके। अब यहाँ पे अगली प्रॉपर्टी देख लेते हैं, प्रॉपर्टी ऑफ 45, 45 और 90 डिग्री ट्रायंगल, ठीक है। अब सुनिए, आपके पास एक ट्रायंगल है, कुछ ज़्यादा ही बड़ा बना दिया मैंने, चलिए पर समझ आएगा आपको, है ना। रुकिए रुकिए, थोड़ा छोटा करती हूँ।
बहुत ज़्यादा छोटा हो गया। चलिए तो इसका नाम हम लिख देते हैं, क्या नाम ले, चलिए एल एम एन, राइट। अब ये जो आपका एंगल है ना, ये है 90 डिग्री का, राइट, और ये है आपका 45 डिग्री का, और ये एंगल भी है आपका 45 डिग्री का, राइट। तो ये कैसा ट्रायंगल है, 45, 45 और 90 डिग्री वाला ट्रायंगल है, दिख रहा है ना आपको, दो एंगल से 45 के और तीसरा है 90 डिग्री का, ठीक है। तो अभी इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, तो देखो सबसे पहली बात तो यहाँ पे एल एम और एम एन क्या होंगे, बराबर होंगे। कैसे बराबर होंगे, कैसे इक्वल होंगे? आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में ऑलरेडी सीखा हुआ है। अगर ये दोनों सामने सामने वाले एंगल्स क्या है, इक्वल है, ये भी 45 ये भी 45, तो फिर यहाँ पे ये जो साइड्स रहते हैं ना वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो देखो आपके पास ना हाइपोटेनियस दिया गया है, जैसे सपोज करो कि हाइपोटेनियस कितना दिया है आपका, मतलब कुछ भी हो सकता है ना, चलो यहाँ पर क्या ले लें, कुछ भी आप ले सकते हो, जैसे फाइव दिया गया है, ठीक है, हाइपोटेनियस आपका फाइव है और आपको बोला गया है कि आप एल एम या फिर एम एन का जो लेंथ है वो बताइए, तो कैसे बताएँगे, तो देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पर इसका फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है, देखो साइड अपोजिट टू, सुनो सुनो बड़े ध्यान से, हाँ, side opposite to 45 degree angle क्या होता है, one upon root two of hypotenuse, okay. मतलब क्या हुआ इसका, सुनो, साइड अपोजिट टू 45, तो 45 डिग्री के सामने वाला साइड कौन सा है, एल एम है, और कौन सा है बताना जरा, तो 45 डिग्री के सामने ये एम एन भी है, मतलब ये दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, दोनों भी इक्वल होंगे। देखो यहाँ पे पहले इक्वल का साइन मैंने लगा दिया है, ठीक है, तो ये क्या होगा, one upon root two of hypotenuse, hypotenuse यहाँ पे क्या है, एल एन है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे एल एन, ओके। अब यहाँ पर आप इसको क्या कर सकते हो, वैल्यू रख करके सिंप्लीफाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये वैल्यू रखने वाला हम लोग practice set में करेंगे ना, अभी बस आप फॉर्मूला याद रखिए, ठीक है। तो ये आप लोग को याद रखना है, ओके। अगर आपके पास कोई ऐसा ट्रायंगल है तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, ये वाली प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हो। समझ में आया ना, बहुत ही आसान है, बोल रही हूँ ना आपको, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं है। देखो आराम आराम से पढ़ोगे ना सब कुछ समझ में आएगा, ओके। तो ये तो मैंने आपको बता दिया। अभी आगे मुझे ना अभी आप लोग को और कुछ भी बताना है तो एक काम कीजिए, पहले इसको लिखिए, उसके बाद दो और कंसेप्ट है जो मैं आपको बताती हूँ, फिर उसके बाद हम लोग डायरेक्टली practice set 2.1 पे चलेंगे। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और अगला कंसेप्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या दिया गया है, similarity and right angle triangle. मतलब क्या हुआ इसका, देखो मैं आपको समझाती हूँ। जैसे कि आप सपोज करिए कि आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इस प्रकार से देखो ये है आपका राइट एंगल ट्रायंगल, जिसका नाम है, कुछ भी नाम ले सकते हैं, ए बी सी, राइट, और ये है 90 डिग्री का। अब मैंने क्या किया ना, इस वर्टेक्स बी से एक परपेंडिकुलर लाइन खींचा, किसके ऊपर, हाइपोटेनियस के ऊपर, इस प्रकार से। ये देखिए मैंने परपेंडिकुलर लाइन खींचा है, मतलब यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है और इसका नाम मैंने दे दिया डी, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है और मैंने क्या किया, यहाँ पर ये जो वर्टेक्स बी था, यहाँ से मैंने एक परपेंडिकुलर लाइन खींचा किसके ऊपर, हाइपोटेनियस के ऊपर, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ सिचुएशन आता है तो फिर यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, तो देखो आपको बताती हूँ इसमें कितने ट्रायंगल्स हैं, जरा काउंट कीजिए। देखो एक तो ये वाला ट्रायंगल, दूसरा ये और तीसरा ये, ठीक है। तो ये जो तीनों ट्रायंगल्स है ना, ये आपस में क्या होंगे, सिमिलर होंगे। क्या होंगे, सिमिलर, ओके। अब देखो इनका नाम कैसे लिखना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। मैंने तो ऐसा सिमिलर बोल दिया, तो नाम कैसे लिखोगे बताओ तो सही। तो चलो आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्रायंगल, ध्यान से देखना, ए ए डी बी, ठीक है, इस प्रकार से ट्रायंगल ए डी बी, यहाँ पे लिखते हैं triangle A D B is similar to triangle, कौन से ट्रायंगल के, तो देखो हम कैसे आए थे, ध्यान से देखो, एक ही बार बस आपको देखना है और फिर आपके दिमाग में वो जाकर के बैठ जाएगा। देखो ए डी बी और फिर अभी यहाँ से आप रिवर्स लेना, ठीक है, पीछे जाना, देखो ए डी बी ऐसे आए ना, ऐसे आए, अब ऐसे जाना है बी डी सी, ठीक है, ए डी बी, फिर यहाँ से रिवर्स हो जाइए बी डी सी, ठीक है। पहले ये वाले ट्रायंगल को हमने बताया, फिर बाद में ये वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कैसे नाम लिखोगे, बी डी सी, तो यहाँ पर मैंने लिखा ट्रायंगल बी डी सी और ये सिमिलर होगा किसके, ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है ना इसके, यानी कि ट्रायंगल ए बी सी, इसका नाम तो ऐसे लेना ए बी सी, ओके। समझ में आया आपको? तो ये भी आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। एक बार फिर से बता दूं, आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, और यहाँ पर वर्टेक्स बी से हमने हाइपोटेनियस के ऊपर एक परपेंडिकुलर लाइन अगर खींचा तो वहाँ पे वो जो तीनों ट्रायंगल्स हमको मिलेंगे ना, वो क्या होंगे, आपस में सिमिलर होंगे, ओके। अभी नाम कैसे लिखना है, देखो ट्रायंगल ए डी बी ये सिमिलर होगा ट्रायंगल बी डी सी के, और ये सिमिलर होगा किसके, ट्रायंगल ए बी सी के, मतलब ये तीनों भी आपस में क्या होंगे, सिमिलर ही होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे, थियरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन। अब ये क्या होता है, तो ये भी बहुत आसान है। देखो यहाँ पर ये है आपका राइट एंगल ट्रायंगल, यहाँ पे आपको जो पढ़ना है सब राइट एंगल ट्रायंगल का ही पढ़ना है। देखो इसका नाम ले लेते हैं पी क्यू आर, चलिए पी क्यू आर ही रख देते हैं इसका नाम पी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। अब मैंने क्या किया ना, इस वर्टेक्स क्यू से एक परपेंडिकुलर लाइन इस हाइपोटेनियस के ऊपर खींच दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर होगा क्या, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, देखो एक तो ये सिमिलर होंगे, वो तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखना ज्योमेट्रिक मीन का थियरम क्या कहता है, यहाँ पे मैं ले लेती हूँ क्यू एस, ठीक है।
तो ये जो आपका क्यू एस है ना, क्यू एस, इसका स्क्वायर किसके इक्वल होगा पता है आपको, किसके इक्वल होगा? यहाँ पर देखिए P S into S R के ये क्या होगा, इक्वल होगा, यानी P S into S R, ठीक है, समझ में आया? देखो एक बार फिर से बताती हूँ, थियरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन क्या कहते हैं कि अगर राइट एंगल ट्रायंगल है आपके पास और वहां से हमने क्या किया, एक परपेंडिकुलर लाइन खींचा है किसके ऊपर, हाइपोटेनस के ऊपर, तो फिर by theorem of geometric mean हम क्या लिख सकते हैं, Q S square which is equal to P S into S R. देखो आपको दूसरा ट्रायंगल ड्रॉ करके बताती हूँ। ओके, ये लीजिए एक ट्रायंगल हो गया जिसका नाम मैंने रख दिया ए बी सी और यहाँ से एक परपेंडिकुलर खींचा डी, ठीक है। तो यहाँ पर by theorem of geometric mean हम क्या लिख सकते हैं, A D square which is equal to A D नहीं बी डी, ओके सॉरी, यहाँ पे बी डी स्क्वायर, ओके देखो बी डी का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा, A D into D C के इक्वल होगा, ठीक है, समझ में आया आपको? तो ये भी आप लोग को क्या करना है, याद रखना है, बस इतना सा ही है। अगर आपने इतना सारा याद कर लिया, मतलब मैंने आपको वो जो पीछे बताई थी कुछ प्रॉपर्टी वो और ये दोनों, ओके, इतना अगर आप समझ लेते हो तो फिर समझो आपका practice set 2.1 एकदम आसान, ठीक है, क्योंकि जो practice set 2.1 के क्वेश्चन है ना वो सभी बेस्ड हैं इन्हीं प्रॉपर्टीज और इन्हीं थियरम के ऊपर। ओके, अब लास्ट में आपको एक और चीज़ बताती हूँ, थियरम ऑफ पाइथागोरस, ठीक है। Pythagoras theorem जो है ना इसका पूरा प्रूफ होता है, ओके, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मतलब इंपॉर्टेंट है, ओके, जो आप लोग को पढ़ कर के रखना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि आपके बोर्ड एग्जाम में आ जाए। पता है ना आपको कैसे आता है, यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया रहेगा और फिर उसके बाद पूरा आपको उसका प्रूफ करना रहेगा, ओके, विथ डायग्राम, डायग्राम भी बनाना रहेगा, ठीक है। तो मैं आप लोग को बताती हूँ, देखो यहाँ पर मैं आपको ये Pythagoras theorem जो है वो आपको पूरा एक्सप्लेन नहीं करने वाली, उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, तो आप उसको जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर बताने लगी फिर तो हम दूसरे रास्ते पर चले जाएंगे ना, यहाँ पर हम practice set सॉल्व करने आए हैं, तो इसीलिए इस वीडियो में बस practice set 2.1 को हम सॉल्व करते हैं। और ये जो है इसके लिए तो मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, उसको आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके बोर्ड एग्जाम में ये आ जाए। और सच्ची सच्ची बताऊं ये बहुत ही आसान है, एक बार देखोगे ना आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और बस इतना ही बेसिक था, तो आप लोग इसको लिख लीजिए, उसके बाद फिर हम लोग चलते हैं practice set 2.1 पे। तो यहाँ पर देखिएगा practice set 2.1 में ये है आपका पहला क्वेश्चन। तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि identify with reason which of the following are Pythagorean triplets. आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पर पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ठीक है। तो चलो चेक करते हैं। सबसे पहला यहाँ पर देखो तीन नंबर्स दिए गए हैं, तीन, पाँच और चार। तो क्या बताया था मैंने आपको, बताइए, याद है ना आपको, लार्जेस्ट नंबर का स्क्वायर जो दोनों स्मॉलर नंबर्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होना चाहिए। अगर हुआ तो फिर पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, और अगर नहीं हुआ तो फिर पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। तो चलो देखते हैं, यहाँ पर इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे बड़ा वाला नंबर कौन सा है इसमें, तीन, पाँच, चार। कौन बड़ा है, पाँच बड़ा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फाइव का स्क्वायर, तो फाइव का स्क्वायर क्या होता है, ट्वेंटी फाइव होता है, राइट। इसको लिखना है इक्वेशन नंबर वन, ओके।
फिर ये जो बचे हुए दोनों नंबर्स हैं इनके स्क्वायर का सम करेंगे, यानी कि थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। तो थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन होता है, फोर का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन होता है। दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना आएगा, पच्चीस आ जाएगा। ठीक है, ये हो गया आपका इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ पर लिखेंगे from one and two, from one and two. ठीक है, तो वन और टू से हमको क्या समझ में आ रहा है, देखो यहाँ पे फाइव का स्क्वायर क्या आता है, ट्वेंटी फाइव, और ये दोनों के स्क्वायर का सम करते तो भी कितना आता है, ट्वेंटी फाइव आता है, मतलब दोनों इक्वल है ना। यानी हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि फाइव का square which is equal to three square plus four square. ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको वो जो पाइथागोरियन ट्रिपलेट के लिए कंडीशन दी थी वो सेटिस्फाई हो रही है कि नहीं बताइए, हो रही है ना, क्योंकि ग्रेटर नंबर का स्क्वायर जो दोनों छोटे वाले नंबर्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे so therefore three five and four is Pythagorean triplet. Okay, Pythagorean triplet. देखा आपने कितना आसान था, हो गया, बस इतना ही करना है। अब जो इसके आगे के क्वेश्चंस हैं ना उनको भी सेम टू सेम इसी तरीके से करना है। चलो आपको बताती हूँ। अब देखो यहाँ पे दूसरा वाला, ये तीन नंबर्स दिए गए हैं चार नौ और बारह। तो क्या करेंगे, सबसे पहले ग्रेटर नंबर का स्क्वायर करेंगे। तो यहाँ पे बड़ा वाला नंबर कौन सा है, ट्वेल्व है, तो इसका स्क्वायर कर देते हैं, यानी कि ट्वेल्व का स्क्वायर लिखेंगे तो कितना आता है, वन हंड्रेड फोर्टी फोर आता है, राइट। इसको लिखेंगे इक्वेशन नंबर वन। उसके बाद ये जो दोनों छोटे वाले नंबर्स हैं इनके स्क्वायर का सम करेंगे तो चार का स्क्वायर होता है सोलह, नौ का स्क्वायर होता है एटी वन। ठीक है, दोनों को प्लस करेंगे, छः एक सात, आठ एक नौ, इसको लिखना है इक्वेशन नंबर टू। ठीक है, अब यहाँ पर लिखेंगे from one and two, one और टू से हमको क्या समझ में आ रहा है, देखो यहाँ पे ट्वेल्व का स्क्वायर कितना आया वन हंड्रेड फोर्टी फोर, और इन दोनों के स्क्वायर का सम किया तो कितना आता है नाइन्टी सेवन। दोनों इक्वल है क्या, इक्वल दिखाई दे रहे हैं आपको? नहीं, ये दोनों इक्वल नहीं है। तो क्या लिखेंगे हम, ट्वेल्व का square is not equal to four square plus nine square. तो बताइए क्या ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है? वो जो कंडीशन मैंने आपको दी थी क्या वो कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई हो रही है? नहीं हो रही ना, क्योंकि ये तो इक्वल नहीं है। तो फिर हम क्या लिखेंगे, therefore four nine twelve is not a Pythagorean triplet, Pythagorean triplet. Okay, समझ में आया आपको? अगला वाला भी बता दूं, चाहो तो खुद से भी कर सकते हो, अब तो आपको समझ में आया ही रहेगा, है ना, छोटे बच्चों वाला है ये तो। देखो बड़ा नंबर कौन सा है इसमें, थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर कर देते हैं तो वन हंड्रेड एंड सिक्सटी नाइन, इसको लिखना है इक्वेशन नंबर वन। ओके, उसके बाद फिर ये जो दोनों छोटे वाले नंबर्स हैं इनके स्क्वायर का सम करेंगे तो फाइव का स्क्वायर क्या होता है, थोड़ा अच्छे से लिखते हैं ना, ट्वेंटी फाइव और ट्वेल्व का वन फोर्टी फोर, दोनों को प्लस करेंगे तो चार और पाँच नौ, ये देखो वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन यहाँ पर आया है। अब क्या लिखेंगे, फ्रॉम वन एंड टू, तो वन और टू से हमको क्या समझ में आ रहा है, थर्टीन का स्क्वायर ये इक्वल है क्या, देखो यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन आया, इधर भी सिक्सटी, वन सिक्सटी नाइन ही आया, मतलब ये दोनों आ गए इक्वल। ओके, तो थर्टीन का square which is equal to five square plus twelve square, right. तो, तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट के लिए मैंने आपको जो कंडीशन दी थी वो यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये तीनों नंबर्स क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, therefore five twelve and thirteen is a Pythagorean triplet. समझ में आया आपको? ठीक, तो यहाँ पर हमने तीन सब क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हो। अभी इसके आगे तीन और दिए गए हैं, तो एक काम करो पहले इसको लिखो, उसके बाद जो बचे हुए तीन सब क्वेश्चन है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फोर्थ वाला सब क्वेश्चन, यहाँ पे अगेन तीन नंबर्स दिए गए हैं, तो इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है बताइए, 74। तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले 74 का स्क्वायर करेंगे। तो 74 का स्क्वायर कितना आता है, चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन आ गया, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन आ गया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, राइट, और यहाँ पर टू आ जाएगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फिफ्टी वन यहाँ पे आ जाएगा, छः आठ आठ सोलह एक सत्रह, दो एक तीन एक चार पाँच, five thousand four hundred and seventy six, right. इसको लिख देंगे हम इक्वेशन नंबर वन। अब ये जो दोनों नंबर्स हैं इनके स्क्वायर का सम करेंगे, यानी ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवेंटी का स्क्वायर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कितना होगा, चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं। तो चार, चार मतलब फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन आ गया, फोर टू ज़ा एट वन नाइन, ठीक है, फिर टू फोर ज़ा एट और टू टू ज़ा फोर, छः आठ आठ सोलह एक सत्रह, five hundred and seventy six, right. Twenty four का स्क्वायर आता है five hundred and seventy six और सेवेंटी का स्क्वायर कितना आएगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, यानी कि फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड। अब इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना होगा, छः और सात नौ पाँच कितना होता है, फोर्टीन, वन चार एक पाँच, five thousand four hundred and seventy six. तो देखो यहाँ पर ये दोनों तो इक्वल आ गए, यहाँ पे भी वही, यहाँ पे भी वही। ओके, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, from one and two. One और टू से हमको क्या समझ में आया कि सेवेंटी फोर का स्क्वायर ये इक्वल है किसके, अ, किसके इक्वल है, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवेंटी का स्क्वायर, इसके सम के ये क्या है, इक्वल है। सो देयरफॉर क्या लिखेंगे, twenty four seventy and seventy four is a Pythagorean triplet. ठीक है, ये आपका क्या है, पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, समझेगी नहीं? तो हो गया आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आप लोगों के सामने है, चाहो तो खुद से भी ट्राई कर सकते हो।
तो इसमें देखो सबसे ग्रेटर नंबर कौन सा है, 27। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर 27 का स्क्वायर करेंगे। तो 27 का स्क्वायर कितना आता है, अब मल्टीप्लाई करके देखना पड़ेगा, है ना। तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, चार आ गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, चार एटीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर वन फाइव, नौ आठ चार बारह, पाँच एक छः एक सात, seven hundred and twenty nine. क्या आता है, seven hundred and twenty nine. इसको लिखेंगे इक्वेशन नंबर वन। अब ये दोनों के स्क्वायर का सम करेंगे तो टेन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, तो टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कितना होता है, ये देखो five hundred and seventy six, अभी अभी फाइंड आउट किया था। अब इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो कितना आएगा, यहाँ पर छः पाँच और छः और ये सात, पाँच एक छः, six hundred and seventy six. इसको लिखा हमने इक्वेशन नंबर टू। तो ये देखो यहाँ पे सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, यहाँ पे six hundred and seventy six, तो दोनों इक्वल है? नहीं नहीं, दोनों इक्वल नहीं है, मतलब ये तीनों नंबर्स पाइथागोरियन ट्रिपलेट नहीं है। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम वन एंड टू। हर बार आपको वैसे ही लिखना है। क्या समझ में आया हमको कि ट्वेंटी सेवन का square is not equal to ten square plus twenty four का स्क्वायर। सो देयरफॉर देखिए क्या लिखेंगे हम, so therefore ten, twenty four and twenty seven is not a Pythagorean triplet. ठीक, चलिए ये भी हो गया। अभी लास्ट वाला कर लेते हैं। तो इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, ये तो किया था ना हमने, ये तो किया था स्टार्टिंग में, मैंने आपको यही तो बताया था। चलो एक बार फिर से बता देती हूँ। सबसे बड़ा यहाँ पर है सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन का स्क्वायर कितना आता है, चलो करके देखते हैं। मल्टीप्लाई वन वन ज़ा वन सिक्स ज़ा सिक्स वन ज़ा सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, छः और यहाँ पे एक आएगा, छः छः बारह, छः एक सात, तीन हज़ार सात सौ इक्कीस, three thousand seven hundred twenty one. इसको लिखा है इक्वेशन वन, राइट। अब ये दोनों नंबर्स का स्क्वायर करते हैं, तो यहाँ पर इलेवन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, one twenty one plus six का, अ, सिक्सटी का स्क्वायर थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दोनों को प्लस कर देंगे तो एक दो सात तीन, तीन हज़ार सात सौ इक्कीस। तो देखो यहाँ पे दोनों क्या आ गए, इक्वल आ गए, मतलब ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। तो हम क्या लिखेंगे, from one and two, one and two. इससे आपको क्या समझ में आया कि सिक्सटी वन का square which is equal to eleven square plus sixty square. So therefore eleven sixty and sixty one is a Pythagorean triplet. Okay, Pythagorean Gorean, ये देखो मैंने स्पेलिंग गलत लिख दी, ठीक है, तो ऐसे एग्जाम में आपको गलत नहीं लिखना है।
समझ में आया? तो ये लीजिए, हमने क्वेश्चन नंबर वन पूरा कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से आपको करना है। ओके, तो इसको आप देखो, फिर हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। यहाँ पर देखिए ये है आपका सेकंड क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर टू में ना ये फिगर दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। और इसके अलावा कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन दी गई है, चलिए उसको समझते हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि in given figure angle M N P which is equal to 90 degree, मतलब ये वाला जो एंगल है ना, दिस एंगल, ये एंगल है 90 डिग्री का। और इसके अलावा क्या दिया है, एन क्यू, यानी कि ये परपेंडिकुलर है एम पी के ऊपर, वो भी हमको दिख रहा है, है ना। देखो ये परपेंडिकुलर है एम पी के ऊपर। M Q is equal to nine, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक का लेंथ नाइन यूनिट दिया गया है। और क्यू पी मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक फोर यूनिट है। देन फाइंड एन क्यू, तो फिर हमें इसका लेंथ बताना है। ओके, तो कैसे किया जाए बताइए। यहाँ पर हम लोग कौन सा थियरम, कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करें, सोचिए ज़रा, सोचिए। आप सोचेंगे ना आपको पता चलेगा। मैंने आपको पीछे जो भी थियरम और प्रॉपर्टी बताई थी ना, उन्हीं में से एक का यूज़ करेंगे। सोचिए ज़रा कौन सा यूज़ किया जाए। यहाँ पे ये ये है और ये मुझे फाइंड आउट करना है। तो आपको याद है थियरम ऑफ ज्योमेट्रिक मीन, मैंने उसमें आपको क्या बताया था कि अगर ऐसा कुछ भी रहा तो फिर, अ, ये जो परपेंडिकुलर हम ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो इसका स्क्वायर ये किसके इक्वल होता है, इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होता है, राइट। तो देखो आपको बताती हूँ, सबसे पहले तो जो इन्फॉर्मेशन दी गई है उसको हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, in triangle M N P, ठीक है, ट्रायंगल एम एन पी में एंगल एम एन पी कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है, and seg N Q is perpendicular on seg M P, okay right, ये यहाँ पर दिया गया है, परपेंडिकुलर है। तो अब यहाँ पर लिखेंगे so therefore by the theorem of geometric mean, और कुछ भी दिया गया उसको भी हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। ये लिखने के भी पहले ये भी तो लिखना चाहिए हमको कि एम क्यू का लेंथ है नाइन और क्यू पी है आपका फोर, देन हमें ना एन क्यू क्या करना है, फाइंड आउट करना है, राइट। अब यहाँ पर लिखेंगे कि therefore by the theorem of geometric mean, ठीक है, तो ज्योमेट्रिक मीन के थियरम से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये जो एन क्यू है ना इसका लेंथ बता सकते हैं। क्या था फॉर्मूला बताइए, एन क्यू का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा, तो ये दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, यानी कि M Q into Q P, ठीक है। तो अब देखो एम क्यू का लेंथ कितना दिया है नाइन और क्यू पी कितना है फोर, नाइन फोर से क्या होता है आपको पता है ना, थर्टी सिक्स होता है। इधर क्या है एन क्यू का स्क्वायर, हमें किसका लेंथ चाहिए, ओनली एन क्यू का, ठीक है। मुझे एन क्यू का वैल्यू चाहिए, एन क्यू स्क्वायर का वैल्यू नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूंगी, मुझे ये स्क्वायर हटाना है, तो क्या करेंगे, taking square root on both sides, ठीक है। तो जब यहाँ पे स्क्वायर रूट लेंगे, देखो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ taking square root on both sides, ठीक है। तो जब यहाँ पे दोनों साइड में हम स्क्वायर रूट लेंगे तो ये जो स्क्वायर है ये यहाँ से हट जाएगा और ये आ जाएगा रूट के अंदर। अब इसको रूट के बाहर निकालिए तो बताइए क्या आएगा, सिक्स आएगा, क्योंकि सिक्स का जो स्क्वायर जब भी आप करोगे तो क्या मिलता है, थर्टी सिक्स मिलता है, यानी एन क्यू कितना आ गया, सिक्स यूनिट्स, ठीक है। यहाँ पे मीटर सेंटीमीटर कुछ दिया नहीं है तो फिर आप अपने मन से यूनिट्स ले सकते हो, ठीक है। तो देखिए हमें जो फाइंड आउट करना था वो हमने फाइंड आउट कर लिया, कितना आसान था, है ना, आसान था कि नहीं, बस आपको ये प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए, ओके। तो यहाँ पर देखिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इसके अंदर देखो क्या क्या दिया गया है इन फिगर, यानी कि इस फिगर में एंगल क्यू पी आर, मतलब ये वाला एंगल है 90 डिग्री का, और ये जो पी एम है ना ये परपेंडिकुलर है किसके ऊपर, सेग क्यू आर के ऊपर, राइट। और पी एम का लेंथ कितना दिया है टेन यूनिट्स, और क्यू एम का लेंथ कितना है एट यूनिट्स। तो फिर हमें क्या फाइंड आउट करना है, तो फिर हमें क्यू आर का लेंथ बताना है, यानी कि यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक का लेंथ हमको बताना है, ठीक है। तो अब सोचिए कैसे हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, इसका लेंथ हम कैसे बताएँ। तो देखो एक आइडिया है हमारे पास, अगर हमें एम आर का जो लेंथ है वो मिल जाए, ठीक है, अगर मुझे एम आर का लेंथ मिल जाए तो फिर मैं पूरा ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का लेंथ बता सकती हूँ, है ना। कैसे बता सकती हूँ, देखो यहाँ पे क्यू आर क्या होगा बताना ज़रा, Q M plus M R, ठीक है। क्यू आर क्या होगा, Q M plus M R, okay. तो मुझे क्या चाहिए, एम आर का वैल्यू चाहिए। एक बार मुझे एम आर का वैल्यू मिल गया फिर उसकी मदद से मैं क्यू आर का वैल्यू भी बता सकती हूँ, ठीक है। तो कैसे होगा चलिए आपको बताती हूँ। यहाँ पर लिखेंगे हम सॉल्यूशन, फिर यहाँ पर लिखते हैं in triangle P Q R, ठीक है। ये ट्रायंगल में एंगल क्यू पी आर कितने डिग्री का है, नाइन्टी डिग्री का है, और seg P M is perpendicular on seg Q R, okay, it is given in the question, so यहाँ पे लिख दो गिवन, ओके। और कुछ दिया गया है क्या? जी हाँ, और कुछ भी दिया गया है, उसको भी लिख लेते हैं ना, इधर इधर नीचे लिख लेते हैं। पी एम का लेंथ है टेन यूनिट्स और क्यू एम का लेंथ है एट, और इसकी मदद से हमको क्यू आर का लेंथ बताना है, ठीक है। तो कैसे होगा बड़े ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर हम लोग अगेन वो जो ज्योमेट्रिक मीन वाला थियरम था ना उसका यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे कि by the theorem of, by the theorem of geometric mean, यहाँ पे ये जो थियरम है इसका यूज़ कर सकते हैं ना, ध्यान से देखिए ज़रा। ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, देखो यहाँ पे क्यू पी आर, ध्यान से देखना, पहले मैंने आपको वो ट्रायंगल इस प्रकार से ड्रॉ करके बताया था, लेकिन अगर आप इसी को ऐसे घुमा दोगे ना तो पहले जैसा ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा, इसको ऐसे घुमा दो, ठीक है, तो हो जाएगा ना। तो देखो यहाँ पर ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, जिसमें हमने क्या किया, ये जो आपका हाइपोटेनियस है ना इसके ऊपर हमने वर्टेक्स पी से एक परपेंडिकुलर लाइन खींची है, ठीक है, इसके ऊपर, ओके, ये परपेंडिकुलर लाइन है, इसीलिए हम लोग इसमें ये जो ज्योमेट्रिक मीन का थियरम है इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब होगा क्या, तो देखो यहाँ पर ये जो परपेंडिकुलर लाइन आता है इसका स्क्वायर किसके इक्वल होता है, तो ये दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, Q M into M R. समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ जी, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, इसको थोड़ा घुमाइए, आपके टेक्स्ट बुक को ना ऐसे घुमाओ, अभी आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है। देखो अगर मैं चाहूँ तो इसको ऐसे ड्रॉ कर सकती हूँ ना, देखो ऐसे, यहाँ पर ये रहा, फिर ये और ये, ठीक है, ये हो जाएगा आपका पी। ध्यान से देखते जाना, मैंने इसको पलट दिया, क्यू पी और आर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ओके, और हमने पी वर्टेक्स से इस हाइपोटेनियस के ऊपर एक परपेंडिकुलर लाइन खींचा है। अब समझ में आ रहा है आपको? तो देखो क्या होगा, by the theorem of geometric mean P M का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा, Q M into M R के इक्वल होगा कि नहीं? समझ में आया ना? मैंने क्या किया, इस फिगर को ऐसे घुमा दिया है, ठीक है, तो बस वही वाला फिगर है, बस मैंने इसको घुमा दिया आपको समझाने के लिए, ओके। तो देखो यहाँ पर होगा क्या, पी एम का वैल्यू हमारे पास है क्या, पी एम है ना टेन, तो यहाँ पर लिखेंगे टेन का स्क्वायर। अच्छा क्यू एम का वैल्यू है ये देखो eight into M R, right. अब देखो इसका स्क्वायर करेंगे तो हंड्रेड हो जाएगा, और एक काम करते हैं एट को इधर ले लेते हैं, एट इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब डिवाइड करते हैं तो एम का वैल्यू कितना मिलेगा, चलो देखते हैं, मतलब एम आर का वैल्यू हमको कितना मिलेगा। तो देखो एट वन ज़ा एट, इसमें टू बचेगा तो कितना आएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन, फिर पॉइंट लगाएंगे जीरो बढ़ाएंगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, यानी कि एम आर का वैल्यू हमको क्या मिला, ट्वेल्व पॉइंट फाइव यूनिट्स, ठीक है। लेकिन क्या हमें एम आर का वैल्यू चाहिए? नहीं, मुझे तो क्यू आर का वैल्यू चाहिए। तो फिर मैं क्या करूंगी, रुकिए ना आपको बताती हूँ क्या करेंगे हम। यहाँ पर लिखेंगे कि therefore Q R, so therefore Q R क्या हो जाएगा, देखिए क्यू से लेकर के आर क्या होगा, Q M plus M R, ठीक है। क्यों? क्योंकि ऐसा है ना, क्यू से एम और एम से आर, समझ में आया आपको। उसके बाद यहाँ पे क्यू आर, क्यू एम का वैल्यू कितना है देख लो, यहाँ पर एट है तो यहाँ पर मैंने लिख दिया एट प्लस एम आर का वैल्यू क्या है, यहाँ पर देखिए हमने फाइंड आउट किया ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ओके। अब इन दोनों को प्लस कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी पॉइंट फाइव यूनिट्स। समझ में आया आपको? तो ये देखिए हमने क्यू आर का लेंथ बता दिया है। अगर कुछ नहीं रहता ना तो यहाँ पर यूनिट्स लिख देने का, ओके। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हुआ। मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आया रहेगा। सच्ची बोल रही हूँ, बहुत ही आसान है, ठीक है। बस आप ये फिगर को थोड़ा ऐसे घुमा करके समझोगे ना, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। तो अब मैं इसको मिटा देती हूँ, ओके। चलिए यहाँ पर देखिए, ये है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर में ना ये फिगर दिया गया है, ठीक है। तो ये फिगर में जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसकी मदद से हमें ना आर पी यानी कि इसका और पी एस मतलब इसका लेंथ हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, बहुत ही आसान है। यहाँ पर लिखेंगे in triangle P एस आर, ठीक है। इस ट्रायंगल में एंगल एस कितने डिग्री का है बताना ज़रा, 90 डिग्री का है, साफ साफ दिख रहा है। फिर एंगल पी कितने डिग्री का है, तो एंगल पी है 30 डिग्री का। ओके, देखो वहाँ पर लिखा हुआ है, ऑलरेडी गिवन है। ओके, तो फिर यहाँ पे एंगल आर कितने डिग्री का होगा, आपको क्या लगता है? बचपन में सीखा था हमने, क्या सीखा था कि ट्रायंगल में जो आपके एंगल्स होते हैं, ठीक है, ट्रायंगल में तीन ही एंगल्स होते हैं और तीनों का जब हम सम करते हैं, तीनों के मेजरमेंट का जब सम करते हैं तो कितना आता है, 180 डिग्री आता है। तो अगर ये 90 ये 30 तो फिर ये कितना होना चाहिए बताइए ज़रा। देखो 90 प्लस 30 ये दोनों मिला करके कितना होगा, नौ तीन बारह, एक सौ बीस होगा। एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस को घटा दो कितना आता है, 60। मतलब ये जो आपका एंगल आर है ये कितने डिग्री का होगा, 60 डिग्री का होगा। यहाँ पर लिख देती हूँ मैं 60 डिग्री, ठीक है। इसका रीज़न क्या लिखोगे आप, रिमेनिंग एंगल। समझ में आया कि नहीं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर हम लोग एक प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हैं। आपको याद है मैंने आपको स्टार्टिंग में एक प्रॉपर्टी बताई थी 30, 60 और 90 डिग्री के ट्रायंगल वाली। ओके, तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि by the property of 30 degree, 60 degree and 90 degree, ये प्रॉपर्टी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी ना। ओके, तो इसमें मैंने आपको क्या बताया था कि 30 डिग्री के सामने वाला जो आपका साइड होगा वो हाइपोटेनियस का हाफ होगा और 60 डिग्री के सामने वाला जो साइड होगा वो हाइपोटेनियस का रूट थ्री अपॉन टू होगा। ओके, तो कैसे करेंगे हम, देखो आपको बताती हूँ। यहाँ पर क्या लिखेंगे, देखो 30 डिग्री के सामने कौन सा साइड है, तो एस आर, तो यहाँ पर मैं लिखती हूँ एस आर, ये किसके इक्वल होगा, हाफ ऑफ हाइपोटेनियस। तो इसमें हाइपोटेनियस क्या है, पी आर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे पी आर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एस आर, इसका लेंथ कितना दिया है, 6, और यहाँ पर हाफ ऑफ पी आर हो जाएगा। अभी 2 को इधर ले लेंगे तो क्या होगा, देखो ध्यान से देखना, P R which is equal to six into two, क्योंकि 2 इधर आएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा। अभी सिक्स टू ज़ा क्या होगा, 12 होगा, यानी पी आर का वैल्यू हमको क्या मिला, 12 यूनिट्स। ओके, बात समझ में आई आपको। तो ये देखिए हमने पी आर यानी आर पी का वैल्यू हमने फाइंड आउट कर लिया। अब हमें क्या करना है, पी एस का वैल्यू बताना है। पी एस यानी ये, ठीक है। तो देखो ये 12 है, तो पी एस का वैल्यू भी हम बता सकते हैं क्योंकि 60 डिग्री के सामने है ना ये। देखो आपको बताती हूँ, अब यहाँ पर लिखेंगे एंड क्या लिखेंगे, देखो 60 डिग्री के सामने क्या है, पी एस है, राइट। तो पी एस क्या होगा, root three upon two of hypotenuse, so hypotenuse is P R, right. अब देखो root three upon two into P R का वैल्यू, ये देख लो यहाँ पे 12 यूनिट्स कैंसिल करो, टू सिक्स आर ट्वेल्व, मतलब पी एस कितना आ गया, सिक्स रूट थ्री। तो देखा आपने, हमने यहाँ पर पी एस का भी वैल्यू फाइंड आउट कर लिया। तो लास्ट में आप लोग आंसर लिख सकते हो। कैसे लिखना चाहिए आंसर, ऐसे आंसर ना लिख करके दिखाने का, ओके, कि पी आर हमें कितना मिला है, पी आर फाइंड आउट करना था ना, आर पी लिख दो, चलो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि क्वेश्चन में वही दिया था। तो आर पी, आर पी बोलो या फिर पी आर बोलो, बोथ आर सेम, ओके। तो ये आ गया 12 यूनिट्स एंड P S, P S ही था ना, यस, पी एस कितना, सिक्स रूट थ्री। समझ में आया आपको? तो ये लीजिए फोर्थ क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया। ये है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इसमें ये फिगर दिया गया है, तो चलिए सबसे पहले इस फिगर के बारे में समझते हैं, उसके बाद फिर हम देखेंगे कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो ये देखो, ये है आपका ट्रायंगल ए बी सी, जिसमें एंगल बी है 90 डिग्री का और ए सी का लेंथ है रूट एट, ठीक है। और फिर यहाँ पे ए बी और बी सी ये दोनों क्या है, इक्वल है। कैसे समझ में आया? अरे देखो ना, दिया हुआ है, ये साइन है ना, इसकी मदद से हमको पता चल रहा है कि यहाँ पर ए बी और बी सी ये दोनों क्या है, इक्वल है, ठीक है। अब देखो आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम आपने सीखा है कि जब ये दोनों साइड्स का लेंथ क्या रहेगा, इक्वल रहेगा, तो फिर इसके जो सामने वाले एंगल्स रहेंगे वो भी आपस में क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। मतलब इसका मेजरमेंट जितना है उतना ही इसका भी रहेगा। जैसे कि अगर ये थर्टी है तो ये भी थर्टी होगा, अगर ये फोर्टी फाइव है तो ये भी फोर्टी फाइव होगा, ठीक है। तो हम थर्टी लेके फोर्टी फाइव या फिर सिक्सटी, ये आपको कैसे समझेगा, तो चलिए आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पर एंगल भी है नाइन्टी डिग्री का, ठीक है। अब हम जानते हैं कि किसी भी ट्रायंगल में जब हम तीनों एंगल्स के मेजरमेंट का सम करते हैं तो कितना आता है, एक सौ अस्सी आता है। अब एक सौ अस्सी में से नब्बे को घटाओ कितना आता है, नब्बे, ओके। तो अभी हम क्या करेंगे, नब्बे का हाफ करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी फाइव डिग्री, यानी कि ये जो आपका एंगल ए है ये हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री और ये भी कितना होगा, फोर्टी फाइव डिग्री का ही होगा। तभी तो इन तीनों को जब हम प्लस करेंगे तो एक सौ अस्सी मिलेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे तीस लेते, इधर तीस लेते तो तीस तीस साठ कहाँ हो पाता, नहीं हो पाता ना, ठीक है। तो हमें ऐसा, अ, मेजरमेंट लेना था जिससे इन दोनों को मिला करके नाइन्टी हो, ठीक है। और ये दोनों इक्वल भी रहने चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी ले लो, नहीं, ये दोनों बराबर रहने चाहिए। आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम जो आपने ऑलरेडी नाइन्थ स्टैंडर्ड में सीखा हुआ है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं क्या बोला जा रहा है। फॉर फाइंडिंग ए बी, यानी ए बी फाइंड करने के लिए, ए बी एंड बी सी, ठीक है, ए बी और बी सी का लेंथ पता लगाने के लिए with the help of the information given in figure, ठीक है, ये फिगर में जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है उसकी मदद से ये जो एक्टिविटी यहाँ पर दी गई है इसे आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है। तो चलिए करते हैं। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, A B is equal to B C, A B और बी सी इक्वल है, हाँ वो तो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं गिवन, ठीक है, यहाँ पर लिख देते हैं गिवन, ओके, दिया है ना कि ये दोनों क्या है, बराबर है। उसके बाद therefore angle B A C which is equal to कितना होगा, so therefore angle B A C कितना है, फोर्टी फाइव डिग्री, यहाँ पर लिख देते हैं फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। फिर देखो यहाँ पर हमने वो जो प्रॉपर्टी सीखी थी फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और नाइन्टी डिग्री के ट्रायंगल वाली, उसमें मैंने आपको क्या बताया था, उसमें मैंने आपको क्या बताया था, फोर्टी फाइव डिग्री के सामने जो आपका साइड रहेगा, जैसे कि ए बी और इसके सामने है बी सी, ओके, ये क्या होगा, one upon root two of hypotenuse, तो हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या है, ए सी है, ठीक है। तो बस इसे आपको ध्यान में रखना है और बाकी आगे का तो आप कर लोगे। तो देखो यहाँ पर वही लिखा हुआ है A B which is equal to B C, ये क्या होगा, ए सी का वन अपॉन रूट टू।
ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपॉन रूट टू और ये जो है ना ये रूट एट, सुनना बड़े ध्यान से, रूट एट इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, फोर इंटू टू करके लिख सकते हैं ना, फोर टू सा एट होता है। अभी फोर को रूट के बाहर निकालो तो टू आ जाएगा, टू रूट टू, तो देखो यहाँ पे टू रूट टू लिखा हुआ है, रूट एट को ही ऐसे लिख दिया हमने, ओके। और यहाँ पर क्या आएगा, वन अपॉन रूट टू। अब क्या किया जाए, आंसर क्या आएगा, तो रुकिए ना आपको बताती हूँ। यहाँ पे रूट टू है, अब क्या होगा, रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, होगा कि नहीं, अरे भाई होगा, देखो one upon root two into two root two, तो ये दोनों कैंसिल नहीं होंगे, बचता क्या है टू, मतलब यहाँ पर A B is equal to B C, इसका लेंथ कितना आया टू, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी कंप्लीट हुआ, आप लोग देख सकते हो बहुत ही सीधा सा और सिंपल सा था, ओके। चलिए देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। तो ये है आपका सिक्स्थ क्वेश्चन। इसमें देखो क्या बोला जा रहा है, find the side and perimeter of a square whose diagonal is ten centimetre. यानी कि आपके पास एक स्क्वायर है जिसका डायगोनल है टेन सेंटीमीटर का, तो फिर आपको वो स्क्वायर का साइड बताना है और पेरीमीटर बताना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक स्क्वायर ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ये स्क्वायर ड्रॉ कर लिया जिसका नाम है पी क्यू आर एस, ठीक है। अब इसमें एक डायगोनल भी है, तो डायगोनल ये रहा आपका डायगोनल, ठीक है, जिसका लेंथ है टेन सेंटीमीटर, राइट। अब देखो स्क्वायर की एक प्रॉपर्टी हम लोग जानते हैं कि इसके जो चारों साइड्स होते हैं इनका लेंथ क्या होता है, इक्वल होता है, राइट। और दूसरी प्रॉपर्टी हमें पता है कि स्क्वायर में जो एंगल्स होते हैं हर एक एंगल का मेजरमेंट कितने डिग्री का होता है, नाइन्टी डिग्री का होता है, यानी कि angle P Q S R ये सभी नाइन्टी डिग्री के ही होंगे, ठीक है। तो अभी इस इंफॉर्मेशन की हेल्प से हमें यहाँ पर ये स्क्वायर के साइड का लेंथ बताना है और क्या बताना है, पेरीमीटर बताना है। ये जो स्क्वायर है इसका पेरीमीटर हमको बताना है, ठीक है। तो कैसे होगा देखो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन, ओके। सबसे पहले तो ये लिखते हैं कि let quadrilateral P Q R S be the square, ठीक है, ये क्या हो गया, स्क्वायर हो गया, and Q S be the diagonal, ठीक है, diagonal of a square, right. अब देखो स्क्वायर की एक प्रॉपर्टी हम जानते हैं, कौन सी प्रॉपर्टी, कि चारों के चारों साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, यानी कि यहाँ पर पी क्यू इक्वल होगा किसके, क्यू आर के, और ये इक्वल होगा एस आर के, और ये इक्वल होगा पी एस के, ठीक है। इसको लिखना है इक्वेशन नंबर वन। देखो मैंने क्या लिखा, P Q Q R R S मतलब वही एस आर और पी एस, ये सभी क्या होंगे, इक्वल होंगे। कैसे समझ में आया, क्योंकि ये एक स्क्वायर है ना, स्क्वायर में चारों के चारों साइड्स क्या होते हैं, बराबर होते हैं, वही तो मैंने लिखा है, ठीक है। और दूसरी प्रॉपर्टी भी हम जानते हैं कि यहाँ पे एंगल पी, एंगल क्यू और एंगल आर और यहाँ पर एंगल एस, ये सभी कितने डिग्री के होंगे, 90 डिग्री के होंगे, राइट। समझ में आया आपको? अब सोचिए ज़रा, अब हमको दिमाग लगाना है कि कैसे हम लोग, अ, साइड का लेंथ पता करें। तो देखो यहाँ पर हम लोग एक काम कर सकते हैं, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर मैं यहाँ पे Pythagoras theorem का यूज़ करूँ, मतलब ये दोनों ट्रायंगल में से कोई भी एक ट्रायंगल में ले लूँ और वहाँ पे अगर मैं Pythagoras theorem का यूज़ करूँ तो फिर मुझे साइड का लेंथ मिल सकता है, राइट। तो चलिए कोई भी ट्रायंगल ले लीजिए, मन करे तो ये, मन करे तो ये, तो कौन सा लेना है, चलो यही वाला ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि इन ट्रायंगल पी, चलो ऊपर वाला ले लेते हैं पी क्यू एस, ठीक है, in triangle P Q S, इसमें एंगल क्यू जो है वो कितने डिग्री का है, एंगल क्यू नहीं, एंगल पी, राइट, ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। Okay, so therefore by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, Pythagoras theorem से हम क्या लिख सकते हैं, देखो यहाँ पर 90 डिग्री के सामने क्या है, ये एस क्यू, यानी ये आपका हाइपोटेनियस हो जाएगा ना, तो एस क्यू का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा, P S square plus P Q square, right. उसके बाद यहाँ पर देखिएगा एस क्यू, इसका लेंथ कितना है, 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 10 का स्क्वायर। उसके बाद पी एस और पी क्यू है ना, तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, देखो पी क्यू और पी एस दोनों क्या है, आपस में इक्वल है, तो मैं एक काम कर सकती हूँ, कौन सा काम, ये पी क्यू के प्लेस पर पी एस लिख सकती हूँ ना, ऐसे मैं कर सकती हूँ, क्यों, क्योंकि ये दोनों क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, इधर जो है वो तो रहने दो, और पी क्यू के प्लेस पर मैं लिख देती हूँ P S, okay, P S का स्क्वायर, कहाँ से लिखा, 1 से लिखा, फ्रॉम 1 लिख दीजिए यहाँ पर, ठीक है। अब क्या होगा, देखो P S square plus P S square two P S square हो जाएगा, इधर 10 का स्क्वायर करेंगे तो 100 आ जाएगा। अभी एक काम करते हैं, 2 को इधर ले लेते हैं, तो फिर क्या हो जाएगा, 100 upon two which is equal to P S square, cancel करते हैं, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, यानी कि पी एस स्क्वायर हमें कितना मिला, 50 मिला, राइट। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो एक काम करेंगे, ये जो स्क्वायर है इसको हटाना पड़ेगा, तो taking square root on both sides, तो फिर यहाँ पर पी एस आएगा क्योंकि ये स्क्वायर तो गायब हो जाएगा और ये आ जाएगा रूट में, ठीक है। अब ये जो रूट फिफ्टी है इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं ना, ट्वेंटी फाइव इंटू टू है ना, ट्वेंटी फाइव टू से क्या होता है, 50 होता है, तो 50 को मैंने इस प्रकार से लिख दिया। अब 25 को आप रूट के बाहर निकालो तो बाहर आने के बाद वो क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि therefore P S which is equal to five root two, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पी एस का लेंथ हमको मिल चुका है, यानी कि ये जो आपका स्क्वायर है इसमें साइड का लेंथ कितना आ गया, फाइव रूट टू, ठीक है। पी एस कितना आया, फाइव रूट टू। तो अगर ये फाइव रूट टू है तो ये भी उतना ही होगा क्योंकि सबके सब क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, राइट। ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। ओके, तो एक काम तो हो गया, हमने ये स्क्वायर के जो साइड्स हैं इनका लेंथ तो फाइंड आउट कर लिया। अब हमें फाइंड क्या करना है, पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर। तो देखो हमने एक फॉर्मूला सीखा था पहले, पेरीमीटर of a square क्या होता है इसका फॉर्मूला? अगर आपको याद होगा तो बहुत अच्छी बात है। देखो यहाँ पर लिखते हैं फोर इंटू साइड, याद आया कि नहीं? फोर इंटू साइड। दो तरीके हैं पेरीमीटर फाइंड आउट करने के। एक तो आप क्या कर सकते हो, ये जो चारों साइड्स हैं इनके लेंथ को मतलब क्या करोगे, प्लस कर दोगे। एक तो पहला तरीका, वो तो सबसे इजी वाला है ना, क्योंकि पेरीमीटर मतलब क्या, जो भी साइड्स होते हैं उन सभी का टोटल, वो होता है हमारे लिए पेरीमीटर। और दूसरा आप फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हो फोर इंटू साइड्स, क्योंकि इसमें कितने साइड है, फोर, और फिर हम एक और सब के सब साइड क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फोर में साइड से मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर हमको पेरीमीटर मिल जाएगा। ओके, तो चलो अभी यही वाला करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे फोर इंटू साइड कितना है, side of a square five root two, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा फाइव रूट टू। अब मल्टीप्लाई करते हैं, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी रूट टू, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर। समझ में आया कि नहीं, पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर, ठीक है। तो लास्ट में हम यहाँ पे आंसर करके लिख देंगे। क्या आंसर लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कि side of a square is equal to five root two. कितना आया, फाइव रूट टू सेंटीमीटर दिया था ना, तो यहाँ पे सेंटीमीटर आपको लिखना चाहिए, ठीक है। इधर भी सेंटीमीटर लिखना चाहिए। जब क्वेश्चन में कुछ भी नहीं दिया रहता तब यूनिट्स लिखने का, नहीं तो जब दिया रहता है तो फिर वही लिखने का। ओके, और यहाँ पे पेरीमीटर लिख देते हैं, perimeter of a square which is equal to twenty root two centimetre. Okay, तो ये लीजिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट हुआ। चलिए आप इसको देखिए, फिर हम चलते हैं फिर आगे। ये है आपका अगला सवाल। तो इसमें ना ये फिगर दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। और क्या बोला जा रहा है कि इस फिगर में angle D F E is equal to ninety degree, मतलब ये वाला एंगल है 90 डिग्री का, और जो आपका ये एफ जी है ना ये परपेंडिकुलर है किसके ऊपर, ई डी के ऊपर, ठीक है। और फिर यहाँ पर क्या है कि अगर जी डी मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना होता है, एट यूनिट होता है, और एफ जी, एफ जी मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का लेंथ अगर ट्वेल्व यूनिट्स होता है तो फिर हमें क्या क्या बताना है, हमें यहाँ पर ई जी का लेंथ फाइंड आउट करना है, फिर एफ डी और ई एफ का लेंथ हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सोचिए कैसे करें हम, चलिए आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम, अ, ये सोचते हैं कि ई जी का लेंथ हमें कैसे मिलेगा। ई जी मतलब यहाँ से यहाँ तक का लेंथ हमको बताना है, ठीक है। तो देखो इसको देख करके आपके दिमाग में एक थियरम आ रहा होगा, कौन सा, ज्योमेट्रिक मीन वाला, क्योंकि देखो इसका लेंथ हमारे पास है और ये भी है, तो हम ज्योमेट्रिक मीन वाले थियरम से इसका लेंथ बता सकते हैं, राइट। तो चलिए फाइंड आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कि in triangle D E F, ठीक है, ट्राइंगल डी ई एफ में यहाँ पर क्या है, angle D F E, ठीक है, डी एफ ई कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। और फिर ये जो आपका एफ जी है, F G is perpendicular on E D, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर लिखेंगे so therefore by the theorem of geometric mean, okay, theorem of geometric mean. अब ये थियरम तो आप लोगों ने सीखा ही है, है ना, कितने बार तो हम इसका यूज़ भी कर चुके हैं। बताइए क्या होगा, ये जो यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है इसका स्क्वायर यानी कि एफ जी का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा, तो इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होगा, मतलब E G into G D होगा, है कि नहीं, E G into, अ, डी जी हो जाएगा। डी जी मतलब या फिर आप जी डी बोलो या फिर डी जी बोलो, सेम ही है। यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे जी डी लिखा है, ओके ठीक है। अब चलिए वैल्यूज पुट करते हैं। तो एफ जी कितना है बताओ तो ज़रा, 12 है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया 12 का स्क्वायर प्लस ई जी हमारे पास है नहीं है तो इसको ऐसे ही रहने दो। जी डी कितना है, ये देखो यहाँ पर 8 है तो 8 लिख दिया मैंने। 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144 यानी कि 144, और फिर यहाँ पर है ई जी इंटू एट। अभी 8 को इधर ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो E G which is equal to, ये इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब इसको कैंसिल करते हैं तो कितने बार में जाएगा, देखो एट वन ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो एट वन ज़ा एट, एक मिनट डिवाइड करके देख लेते हैं ना अच्छे से, एट वन ज़ा एट, ठीक है, तो आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ओके छः आ जाएगा। फिर एट एट ज़ा सिक्सटी, रुको रुको एक मिनट, यस एट एट ज़ा क्या होता है, सिक्सटी फोर होता है, राइट। तो यहाँ पर क्या आ गया, अट्ठारह, क्या आया एटीन, मतलब यहाँ पर हम लिखेंगे so therefore E G which is equal to eighteen units, okay. तो ये तो हमने फाइंड आउट कर लिया, देख लो ई जी का लेंथ हमने बहुत ही आसानी से निकाल लिया है ना, कितना सिंपल था। अब उसके बाद हमें एफ डी बताना है और ई एफ बताना है। तो चलिए सबसे पहले ये समझते हैं कि एफ डी का लेंथ हमको कैसे मिलेगा। तो ध्यान से देखना, यहाँ पर ये जो आपका एंगल है ये 90 डिग्री का है, ठीक है, और आपके पास जी डी का लेंथ है और जी एफ का भी लेंथ है। तो देखो इन दोनों की मदद से हम इसका लेंथ बता सकते हैं, ठीक है। कौन से यहाँ पे मतलब कौन सा थियरम यहाँ पे यूज़ करेंगे, तो जो Pythagoras theorem है ना, हम उसका यूज़ करके इसका लेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए आपको बताती हूँ ये कैसे होगा, ठीक है। पहला वाला तो हो गया, यहाँ पे डाल देते हैं नंबर वन, ठीक है, पहला वाला हो गया। अभी दूसरे की बारी है, तो यहाँ पर अभी मैं लिखूंगी कि इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल लेंगे, अभी ये वाला ट्रायंगल लेंगे, ये छोटू वाला, ठीक है ना, in triangle D F G, ठीक है, डी एफ जी ले लेते हैं। इस ट्रायंगल में एंगल डी एफ जी कितना है, 90 डिग्री का है। एक मिनट, इसको मत लो, रुको रुको आपको बताती हूँ। डी एफ जी नहीं, ये वाला एंगल लेना, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे angle F G D, okay, F G D which is equal to 90 degree, okay. तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हम लोग इसमें Pythagoras theorem का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे by the, by Pythagoras theorem, ठीक है, बाय Pythagoras theorem.
तो Pythagoras theorem से हम क्या लिख सकते हैं, हाइपोटेनियस उसमें क्या होगा, ये है आपका 90 डिग्री, इसके सामने वाला हाइपोटेनियस यानी कि डी एफ का स्क्वायर किसके इक्वल होगा, G D square plus G F square, ठीक है, जी एफ स्क्वायर। अभी वैल्यूज यहाँ पे रखते हैं तो जी डी कितना है 8, तो यहाँ पे लिख दिया 8 का स्क्वायर, फिर plus G F, G F का लेंथ कितना है आप लोग देख सकते हो 12, तो इसका स्क्वायर। अभी देखो 8 का स्क्वायर करेंगे तो 64, 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144, दोनों को प्लस कर देते हैं, 4 4 8 और, अ, 6 4 10, यहाँ पे आ गया एक 208 आ जाएगा। कितना आया 208, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, देखो डी एफ का square which is equal to 208, right. अब मुझे क्या करना पड़ेगा, ये स्क्वायर हटाना पड़ेगा, तो taking square root on both sides, तो फिर यहाँ से ये जो स्क्वायर है वो हट जाएगा और ये आ जाएगा रूट में, राइट। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो देखो इसके हम लोग फैक्टर्स करेंगे, प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करते हैं, 2 ले या फिर 4, चलो 4 से करते हैं। फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर टू ज़ा एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो यहाँ पे देखो 4 कितने बार आया है, 2 बार आया है। देखो ये कैसे आएगा मैं आपको बताती हूँ, four into four into thirteen, right. तो 4 कितने बार है, 2 बार है, मतलब 4 जब बाहर आएगा तो ये 4 हो जाएगा, क्योंकि वो 2 बार है ना। देखो आपको बताती हूँ, फोर फोर ज़ा क्या हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू थर्टीन। अभी 16 को रूट के बाहर निकालोगे तो 4 ही आएगा ना, मतलब इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इस प्रकार से लिख सकते हैं, 4 और रूट के अंदर 13, राइट। तो देखो यहाँ पे डी एफ भी हमको मिल चुका है, यहाँ पे लिखते हैं therefore D F which is equal to four root thirteen units. समझ में आया आपको? यस, ये भी हमने कर लिया। अब उसके बाद किसकी बारी है, ई एफ, मतलब अब आपको इसका लेंथ बताना है। तो कैसे किया जाए, देखो यहाँ पर भी हम लोग ना, अ, क्या कर सकते हैं, Pythagoras theorem का यूज कर सकते हैं। देखो ई जी हमारे पास है कितना, 18, तो इसका लेंथ है, इसका लेंथ है, तो इन दोनों की मदद से हम लोग इसका लेंथ बता सकते हैं। तो यहाँ पर अभी लिखेंगे तीसरा नंबर डाल करके, इन ट्रायंगल कौन सा लेंगे, ये वाला ट्रायंगल अभी लेंगे, ठीक है, ये वाला, in triangle E G F, E G F में एंगल ई जी एफ कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। So therefore by Pythagoras theorem, यहाँ पे लिखते हैं देयरफॉर बाय Pythagoras theorem. तो Pythagoras theorem से आप क्या लिख सकते हो, हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या होगा, तो 90 डिग्री के सामने ई एफ है, तो यहाँ पे हो जाएगा ई एफ का square which is equal to G E का स्क्वायर, जी का स्क्वायर प्लस जी हो गया जी एफ का स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं, तो जी ई का लेंथ कितना है देख लो ज़रा 18, तो यहाँ पे हो जाएगा 18 का स्क्वायर प्लस और जी एफ कितना है 12, तो यहाँ पे हो जाएगा 12 का स्क्वायर, ठीक है। अब उसके बाद 18 का स्क्वायर कितना होता है, चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर आ जाएगा इधर सिक्स, आठ, ओके आठ नौ दस, ओके फोर्टीन यहाँ पे आ जाएगा, फिर वन एट ज़ा वन, चार आठ चार बारह और यहाँ पर तीन सौ चौबीस आएगा, ठीक है। तो 18 का स्क्वायर करेंगे तो 324, 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144, दोनों को प्लस कर देते हैं तो चार चार आठ और चार दो छः और फिर यहाँ पे तीन एक चार, फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी एट आ गया, राइट। अब आप सोचिए कि ये 468 जो है ना, ये किसका स्क्वायर है, किसी का स्क्वायर है क्या? चलिए प्राइम फैक्टर निकाल करके हम लोग चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या लिखा, 468, ठीक है। अभी इसके प्राइम फैक्टर्स हम लोग फाइंड आउट करते हैं और इसको थोड़ा अच्छे से मैं लिख देती हूँ। ई एफ का स्क्वायर क्या आया है, 468। अब मुझे क्या करना है, ये स्क्वायर हटाना है, तो taking square root on both sides, तो फिर यहाँ से ये स्क्वायर हट जाएगा और ये आ जाएगा रूट के अंदर, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि यहाँ पे इसका आंसर कितना आता है। टू से करें, चलिए टू से करते हैं। तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, फिर से टू से टू वन ज़ा टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा। अब किससे किया जाए तो थर्टीन से करते हैं ना, क्योंकि थर्टीन के टेबल में वन हंड्रेड सेवनटीन आता है, तो थर्टीन नाइन ज़ा वन हंड्रेड सेवनटीन होता है। उसके बाद थ्री से करते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे रूट के अंदर क्या आया, देखो two into two into three into three into thirteen, right. अब देखो टू इंटू टू मतलब फोर और थ्री इंटू थ्री मतलब नाइन और इंटू थर्टीन। अभी ये जो आपको फोर दिख रहा है इसको रूट के बाहर निकालो तो टू हो जाएगा, ये जो थ्री है इसको रूट के बाहर निकालो, मतलब ये जो नाइन है इसको रूट के बाहर निकालो तो थ्री हो जाएगा, रूट के अंदर आ गया थर्टीन, टू थ्री ज़ा सिक्स, मतलब इसका आंसर क्या आया, सिक्स रूट थर्टीन। ओके, तो चलो मैं इसको लिखती हूँ, कैसे लिखेंगे देखो two into two into three into three into thirteen, ठीक है। अब इसको बाहर निकाल देंगे, सब कुछ समझो हमने सॉल्व कर लिया। ओके, तो कितना आता है सिक्स। चलो मैं आपको सॉल्व करके ही बताती हूँ। इसको बाहर निकाल लेंगे तो टू इंटू थ्री हो जाएगा, फिर यहाँ पे रूट के अंदर थर्टीन, यानी कि ई एफ कितना आ जाएगा, E F which is equal to two three ज़ा six root thirteen units. Okay, तो ये देखिए हमने यहाँ पर ई एफ का भी लेंथ बता दिया। देखो हमें यही तो फाइंड आउट करना था ना, मतलब जो कुछ भी क्वेश्चन में पूछा गया था सब कुछ हमने बता दिया है। तो लास्ट में आप लोग आंसर कैसे लिखेंगे, देखो आपको बार बार मैं बोलती हूँ कि लास्ट में आप लोग को आंसर लिखना है तो भूलिएगा मत, लिखना है मतलब लिखना है, ठीक है। तो पहला ई जी हमको बताना था, तो ई जी का लेंथ कितना आया है, एटीन यूनिट्स, राइट। यहाँ पे लिख देंगे एटीन यूनिट्स। फिर हमें किसका लेंथ बताना था, डी एफ का। देख लो यहाँ पर डी एफ यानी कि एफ डी। ओके, यहाँ पर मैंने डी एफ लिखा है, एफ डी लिख देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर एफ डी इसका लेंथ कितना आया है, देखो फोर रूट थर्टीन यूनिट्स, तो फोर रूट के अंदर थर्टीन यूनिट्स। और फिर यहाँ पर लास्ट में हमें किसका लेंथ बताना था, तो ई एफ। तो देख लो यहाँ पर ई एफ का लेंथ लिखेंगे हम, E F which is equal to six root thirteen units. Okay, तो ये लीजिए फाइनली आपका क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट हो चुका है और मुझे लगता है कि आपको ये बहुत ज़्यादा आसान लगा होगा, है ना, और ये आसान है भी, ठीक है। तो एक ही क्वेश्चन में हमने दो दो प्रॉपर्टी का यूज़ किया, एक तो यहाँ पे ज्योमेट्रिक मीन वाला और दूसरा Pythagoras theorem.
चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो ये है आपका एट्थ क्वेश्चन। इसमें क्या दिया गया है, find the diagonal of a rectangle whose length is 35 centimetre and breadth is 12 centimetre. यानी कि आपके पास एक रेक्टेंगल है। देखो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक, इसका नाम दे देते हैं ए बी सी और डी, ठीक है। तो इस रेक्टेंगल में जो इसका लेंथ है ना वो है 35 सेंटीमीटर। तो लेंथ मतलब ये हम समझ लेते हैं, ये है 35 सेंटीमीटर। और देखो एक बात हमको पता है कि रेक्टेंगल में जो अपोजिट साइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यानी अगर ये 35 है तो ये भी कितना होगा, 35 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और ब्रेथ कितना है, 12 सेंटीमीटर। तो अगर ये 12 सेंटीमीटर है तो इसके अपोजिट मतलब इसके सामने वाला भी कितना होगा, 12 सेंटीमीटर का ही होगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, ये रेक्टेंगल का जो डायगोनल है ना उसका लेंथ बताना है। तो देखो यहाँ पर ये रहा आपका डायगोनल, राइट, मतलब ए सी का लेंथ हमको फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे, चलिए ना आपको बताती हूँ, बहुत ही आसान है। यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन, फिर उसके बाद हम लिखते हैं कि let quadrilateral A B C D be the rectangle, be the rectangle and A C be the diagonal of a rectangle, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए डी का लेंथ कितना है, तो ए डी का लेंथ है A D which is equal to B C, ठीक है, ये दोनों बराबर है ना, जिनका लेंथ है 12 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके अलावा ए बी, देखो ए बी और डी सी इनका लेंथ है 35 centimetre, it is already given in the question, ठीक है, ये सब कुछ ऑलरेडी दिया गया है तो यहाँ पर लिख देते हैं गिवन, है ना। ये सब कुछ हमने अपने मन से लिखा क्या, नहीं नहीं दिया गया था। अब देखो रेक्टेंगल की एक प्रॉपर्टी हम जानते हैं कि रेक्टेंगल में चारों के चारों एंगल्स का मेजरमेंट कितना होता है, 90 डिग्री, यानी एंगल डी होगा 90, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी भी होगा 90 डिग्री। तो यहाँ पे हम एक और बात लिख देते हैं कि angle A which is equal to angle B which is equal to angle C which is equal to angle D, ये चारों के चारों होंगे 90 डिग्री के, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब हमें डायगोनल का लेंथ बताना है ना, तो हम बता सकते हैं कैसे। देखो यहाँ पर दो ट्रायंगल्स है, एक तो ये दूसरा ये, तो दोनों में से आप कोई भी एक ट्रायंगल ले लो, कौन सा लेना है, चलो ए बी सी ले लेते हैं, ये ऊपर वाला ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास ए बी का लेंथ है और बी सी का लेंथ है, तो इन दोनों की मदद से हम लोग ए सी का लेंथ चुटकियों में फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लिखेंगे in triangle A B C, ये ट्रायंगल में एंगल बी कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। तो यहाँ पे हम लोग Pythagoras theorem का यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं ना। देखो ये वाले ट्रायंगल में, ओके, Pythagoras theorem का हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे कि बाय Pythagoras theorem, तो Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग क्या होगा, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या है, ये है आपका 90 डिग्री, इसके सामने हाइपोटेनियस यानी कि ए सी का स्क्वायर क्या होगा, A B square plus B C square. समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो A B square plus B C square, तो ए बी का लेंथ कितना है, देखो यहाँ पर 35, इसका स्क्वायर हो जाएगा बी सी, बी सी का लेंथ कितना है 12, तो इसका स्क्वायर। अब देखो 35 का स्क्वायर कितना होता है, चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू आ गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, वन थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन टेन, पाँच सात पाँच बारह, दो एक हज़ार दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा one two to five, right. फिर ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है one hundred and forty four, okay. अब ये दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, पाँच और चार नौ, चार दो छः, दो एक तीन, और यहाँ पर वन आ गया, one thousand three hundred and sixty nine, okay. अब मुझे क्या करना है ना, ये स्क्वायर हटाना है, तो taking square root on both sides, तो क्या हो जाएगा, यहाँ से ये स्क्वायर गायब हो जाएगा और ये आ जाएगा रूट के अंदर वन थ्री सिक्स नाइन। अब सोचिए ये किसका स्क्वायर है, तो किसका स्क्वायर हो सकता है, देखो थर्टी सिक्स का तो हो नहीं सकता क्योंकि सिक्स सिक्स का क्या होता है, थर्टी सिक्स होता है। मतलब यहाँ पे अगर थर्टी सिक्स का करेंगे तो भी सिक्स सिक्स का थर्टी सिक्स, इधर नाइन है ना, तो इसका नहीं हो सकता। थर्टी सेवन से करके देखते हैं, तो thirty seven into thirty seven, seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, देखो यहाँ पे नाइन है ना तो आ रहा है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और ये फोर तो पच्चीस हो जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टेन इलेवन, ओके। तो नौ छः तीन एक, देखो वन थ्री सिक्स नाइन आ गया। मतलब ये जो है ना वन थ्री सिक्स नाइन ये किसका स्क्वायर है, तो ये है थर्टी सेवन का स्क्वायर। तो square root of one thousand three hundred sixty nine क्या हो जाएगा, थर्टी सेवन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे therefore A C which is equal to thirty seven centimetre. तो ये देखिए यहाँ पर हमने ए सी का लेंथ बता दिया, यानी जो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था, क्या बोला गया था, find the diagonal of a rectangle, ये रेक्टेंगल का डायगोनल का लेंथ हमको बताना है, तो देखो हमने बता दिया। तो यहाँ पे लिख देते हैं कि therefore the length of the diagonal is equal to thirty seven centimetre. समझ में आया आपको? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर एट भी कंप्लीट हुआ। चलिए आगे चलते हैं और अगला सवाल देखते हैं। तो ये है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि क्या है, इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने इसके ऊपर स्टार मार्क किया है, मतलब इसे आपको अच्छे से करना है, ओके। अब देखो इसमें ना ये फिगर दिया गया है, आप लोग देख सकते हो। और फिर यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि M is the mid point of Q R, यानी कि ये जो M है ना ये क्यू आर का क्या है, मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट मतलब क्या, बीच वाला पॉइंट, यानी कि ये जो पॉइंट M है ना ये इसको क्यू आर को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, यानी कि M R is equal to क्या होगा, एम क्यू, ठीक है।
और यहाँ पर पी आर क्यू मतलब ये वाला एंगल है 90 डिग्री का, देन हमें प्रूफ क्या करना है, P Q square which is equal to four P M square minus three P R square, ठीक है। तो कैसे किया जाए, चलिए ना आपको बताती हूँ। यहाँ पर हम लिख देंगे सॉल्यूशन, ओके। अब एकदम ध्यान से देखना, ठीक है। अब इसको कैसे किया जाए, तो देखो हम एक काम करेंगे, कौन सा काम करेंगे, सबसे पहले ये छोटा वाला ट्रायंगल लेंगे, ठीक है, ये छोटा वाला ट्रायंगल लेंगे, उसके बाद से बड़ा वाला ट्रायंगल लेंगे और फिर उसके आगे करते जाएंगे। देखिए आपको बताती हूँ, यहाँ पे हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, इन ट्रायंगल ये छोटा वाला P R M, P R M, तो इसमें ये ट्रायंगल में ये जो हमारा एंगल है, एंगल पी आर एम, ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है, यानी ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो हम लोग यहाँ पर Pythagoras theorem का यूज़ कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे so therefore by Pythagoras theorem, तो Pythagoras theorem से क्या होगा, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, यहाँ पे हाइपोटेनियस क्या होगा 90 डिग्री के सामने पी एम, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पी एम का स्क्वायर, ये इक्वल होगा किसके, P R square plus R M square, right, इसके इक्वल हो जाएगा। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इधर पी क्यू है, पी एम है, पी आर है, आर एम कहीं पे आपको दिख रहा है नहीं ना, आर एम है ही नहीं, तो फिर इसको हमें अकेला करना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, सुनना बड़े ध्यान से, इसको हम इधर ले लेते हैं, आर एम को अकेला कर देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर आर एम का square which is equal to, यहाँ पे क्या है पी एम का स्क्वायर है, इसको इधर ले लेंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, माइनस पी आर का स्क्वायर, ठीक है। इसको लिखेंगे हम इक्वेशन नंबर वन, ओके। इतनी बात आप लोग को समझ में आई कि नहीं? अब क्या किया जाए, तो यहाँ पर क्या है आर एम का स्क्वायर, फिर पी एम का स्क्वायर माइनस पी एम का स्क्वायर और पी आर का स्क्वायर, ठीक है, इतना है ना। अब हम क्या करते हैं ना, ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है ना इसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे in triangle P R Q, ठीक है, in triangle P R Q, इसमें जो आपका एंगल पी आर क्यू है ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। So therefore by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem से क्या होगा, Pythagoras theorem, ठीक है। तो Pythagoras theorem से आप क्या समझते हैं, हाइपोटेनियस का स्क्वायर, यहाँ पे हाइपोटेनियस क्या है पी क्यू, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे पी क्यू का स्क्वायर, ये इक्वल होगा किसके, P R square plus R Q square, ठीक है। आर क्यू बोलो या फिर क्यू आर बोलो, दोनों सेम ही है, ओके, इसके स्क्वायर के इक्वल होगा, ठीक है। ये बात आप लोग को समझ में आ गई। अभी इसको हम लिख देते हैं इक्वेशन नंबर टू, ठीक है ना। अब क्या किया जाए, इतना तो हमने कर लिया, पर हमें तो ये सब कुछ लाना है, ये क्या आ रहा है, रुकिए रुकिए आएगा जरूर, ठीक है। अब यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन दी गई थी ना कि M is the mid point of Q R, तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि since M is the mid point of, mid point of क्यू आर, ठीक है। ये क्या है, इसका मिड पॉइंट है। इसका मतलब क्या हुआ कि आर एम और एम क्यू ये दोनों क्या है, इक्वल है, वैसे भी इक्वल यहाँ पे दिखाया भी गया है। तो देखो यहाँ पर हम लोग एक और बात बोल सकते हैं कि ये जो हमारा क्यू आर है, ठीक है, क्यू आर क्या होगा बताइए, क्यू आर आर एम का दोगुना होगा, है ना, क्योंकि देखो अगर ये फाइव है तो ये भी फाइव होगा, यानी क्यू आर क्या हो जाएगा, फाइव का दोगुना करो, फाइव में टू से मल्टीप्लाई करो, टेन सेंटीमीटर, है ना, five plus five ten centimetre. समझ में आ रहा है आपको? तो वही मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो क्यू आर है इसके इक्वल में हम क्या लिख सकते हैं, टू आर एम लिख सकते हैं कि नहीं? जी हाँ, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है, समझ में आया आपको? तो अब मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी, Q R which is equal to two R M, okay, इसको लिख दिया इक्वेशन नंबर थ्री। अब आपके मन में एक और सवाल उठ रहा होगा कि Q R is equal to हम ये भी तो लिख सकते हैं ना, टू एम क्यू। जी हाँ, आप ये भी लिख सकते हो, लेकिन ये लिख करके कोई फायदा नहीं ना, जो हमें प्रूव करना है वो तो हो ही नहीं पाएगा, तो ये लिख करके क्या फायदा है ना, ये क्यों लिखोगे, इसको लिखो, ठीक है। तो क्या लिखा मैंने, Q R is equal to two R M. और इस क्वेश्चन की अगर आप लोग प्रैक्टिस करोगे आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है, वैसे भी समझ में आ ही रहा होगा। तो यहाँ पे इक्वेशन वन मिला, टू मिला और थ्री मिला, राइट। अब क्या किया जाए, तो यहाँ पर देखो इक्वेशन टू और थ्री हम लेंगे, यहाँ पे लिखते हैं from equation two and three, ठीक है, टू एंड थ्री। अभी क्या करेंगे ना, यहाँ पर ये जो क्यू आर है, ठीक है, क्यू यहाँ पे आर क्यू है, आर क्यू मतलब वही क्यू आर हम इसको लिख देते हैं, ठीक है, क्यू आर का स्क्वायर है ना, देखो यहाँ पे क्यू आर का वैल्यू हमको क्या मिला है, टू आर एम, तो हम क्या करेंगे, क्यू आर का वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे। तो देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे पी क्यू का square which is equal to P R square plus Q R के प्लेस पर ये लिखेंगे टू आर एम, क्योंकि ये दोनों क्या है, इक्वल है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया टू आर एम का स्क्वायर, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब इसके आगे करते हैं, तो यहाँ पर लिखा मैंने पी क्यू का square which is equal to P R square plus, यहाँ पे एक काम करते हैं, इसको ऐसे ब्रैकेट को ओपन कर देते तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा और यहाँ पे होगा आर एम का स्क्वायर, ठीक है। अभी भी जो हमें प्रूव करना था वो नहीं हो पाया, पर रुकिए ना, होगा। इसको लिखते हैं इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। अब देखो यहाँ पर R M square is equal to क्या है, आर एम स्क्वायर का वैल्यू हमारे पास ये है ना, तो हम क्या करेंगे, आर एम स्क्वायर के प्लेस पर इसका वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फ्रॉम वन एंड फोर, ठीक है, वन और फोर से। तो यहाँ पर देखिएगा इक्वेशन नंबर फोर क्या है, P Q square which is equal to P R का स्क्वायर, फिर क्या है प्लस फोर आर एम का स्क्वायर। तो ये जो आर एम स्क्वायर है ना, इसके प्लेस पर मैं क्या लिख सकती हूँ, तो ये लिख सकती हूँ ना, क्योंकि ये देखो दोनों के दोनों क्या है, इक्वल है। R M square is equal to क्या है, देखो P M square minus P R का स्क्वायर। तो आर एम स्क्वायर के प्लेस पर मैं ये लिख सकती हूँ। अच्छा यही क्यों लिख रही हूँ, क्योंकि देखो मुझे यही चाहिए ना क्वेश्चन में, देखो पी एम और पी आर चाहिए, तो पी एम और पी आर है कि नहीं है, है ना। तो चलो अभी लिखते हैं, यहाँ पर क्या लिखेंगे, पी एम का स्क्वायर फिर माइनस पी आर का स्क्वायर, ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। अब फोर का मल्टीप्लाई करते हैं अंदर, तो यहाँ पे लिखेंगे P R square plus four into this, तो क्या हो जाएगा फोर पी एम स्क्वायर, फिर माइनस फोर का मल्टीप्लाई अंदर करेंगे तो फोर पी आर स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो बस आपका जो ये प्रूफ था ना होने वाला है। देखो यहाँ पे लिखेंगे therefore P Q square which is equal to P R square minus four P R square. तो आंसर क्या आएगा, एक में से चार को घटाओ तो क्या आएगा, माइनस तीन आएगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया माइनस थ्री पी आर का स्क्वायर। समझ में आएगी नहीं? देखो P R square minus four P R square, तो minus three P R square आ गया, और इधर जो है वो तो रहेगा ही फोर पी एम का स्क्वायर। तो देखो हमें जो प्रूव करना था वो हमने कर दिया, देख सकते हो, देख लो पी क्यू स्क्वायर फिर four P M square minus three P R square, है ना। तो जो हमें प्रूव करना था हमने कर दिया। यहाँ पर आप एकदम खुशी के साथ लिख दो हेंस प्रूव्ड, ओके। तो एक से दो बार आप जब आप प्रैक्टिस करोगे ना ये क्वेश्चन का, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा, ओके। ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इट्स वेरी ईजी, है ना। बताइए ज़्यादा कुछ हमने इसमें किया क्या, बस यहाँ पे Pythagoras theorem का ही तो यूज़ किया और क्या, है ना। चलिए यहाँ पे फोर था, वन एंड फोर, राइट। तो देखिए इसको, फिर उसके बाद हम चलते हैं आगे। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक में देख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी बड़ा था, मैंने इसको नहीं लिखा है, तो आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक में देखोगे आपको समझ में आएगा, ठीक है। इतना बड़ा क्वेश्चन देख करके डरिएगा बिल्कुल भी नहीं, बहुत ही आसान है ये भी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि walls of two buildings on either side of a street are parallel to each other, यानी कि एक दो बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, और दोनों क्या है, मतलब दोनों बिल्डिंग्स का जो वॉल है ना वो क्या है, पैरेलल टू ईच अदर। देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पे ड्रॉ करके बताऊँगी ना ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। तो ये रहा आपका पहला बिल्डिंग, ठीक है, ये रहा आपका दूसरा बिल्डिंग, राइट। ये दोनों क्या है, पैरेलल टू ईच अदर, एक दूसरे के पैरेलल है। और ये जो बीच में है ना, मतलब ये बीच में क्या है, स्ट्रीट है, ठीक है। गाड़ी कैसे जाएगी, तो ऐसे जाएगी, ऐसे नहीं जाएगी, याद रखना, गाड़ी ऐसे जाएगी, समझे। फिर उसके आगे क्या बोला जा रहा है कि a ladder 5.8 metre long is placed on the street, okay, एक लैडर को यहाँ पे रखा जाता है such that its top just reaches the window of a building at the height of 4 metre. मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है ना कि अगर हम देखो यहाँ पे एक लाइन खींच देती हूँ इस प्रकार से, ठीक है, यहाँ पे, अ, ये जो स्ट्रीट है यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक लैडर रखते हैं जिसका लेंथ कितना है 5.8 मीटर, ओके, और उसको हम लोग जब इसके ऊपर टिकाते हैं, ठीक है, ये बिल्डिंग के ऊपर, तो फिर ये क्या होता है ना, रुको आपको बताती हूँ, पहले लाइन खींचने दो, मतलब ये सीढ़ी बनाने दो। ये देखो मैंने ये सीढ़ी बना दी, ठीक है, इस प्रकार से जब हमने ये सीढ़ी को रखते हैं ना तो क्या होता है, ये इस बिल्डिंग के विंडो को, ठीक है, 4 मीटर के हाइट पे क्या करता है, टच करता है। मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है ना वो कितना है, 4 मीटर, और ये जो लैडर है इसका लेंथ कितना है, 5.8 मीटर। समझ में आया आपको? फिर उसके आगे क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखते जाइएगा। और हम जानते हैं कि ये जो हाइट है ना ये क्या होता है, परपेंडिकुलर, मतलब यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, यहाँ पे भी 90 डिग्री का, ठीक है।
फिर आगे बोला जा रहा है कि देखो इसमें बोला जा रहा है कि on turning the ladder over to the other side of the street, यानी हम क्या करते हैं, ये जो लैडर है ना इसको टर्न करते हैं, ठीक है, तो फिर इसका जो टॉप है ना वो टच करता है दूसरी बिल्डिंग को, ठीक है, दूसरी बिल्डिंग के विंडो को at a height of 4.2 metre, ठीक है। जैसे कि मैंने क्या किया, ये सीढ़ी को इस प्रकार से ये मैं इधर लेकर के आ गई, ठीक है, तो ये जो है ना ये इसको टच करता है एट अ हाइट ऑफ, इसके विंडो को टच करता है 4.2 मीटर के हाइट पे, ठीक है। सेम लेडर है, मतलब ये लेडर का भी जो लेंथ है वो कितना होगा, 5.8 मीटर ही होगा, ठीक है। तो हमें फाइंड क्या करना है, find the width of the street, यानी ये जो स्ट्रीट है ना इसका विड्थ हमको बताना है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो कैसे किया जाए, चलिए ना आपको बताती हूँ, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। जो था बस यही था, एक बार हमने फिगर ड्रॉ कर लिया ना, बस काम खत्म। चलो अभी नाम लिखते हैं, तो यहाँ पे लिख देते ए बी सी डी और ये ई, ठीक है। हमें बी सी का लेंथ बताना है, तो कैसे बताएंगे बताऊं आपको। देखो यहाँ पर हम लोग Pythagoras theorem का यूज़ करेंगे, इसमें भी यूज़ करेंगे, तो Pythagoras theorem से हमको बी मिलेगा, फिर ई सी मिलेगा, इन दोनों को प्लस कर देंगे, फिर हमको बी सी मिल जाएगा। कितना सिंपल है। तो चलिए करते हैं, यहाँ पर हम लिखते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं कि let seg B C be the width of the street, ठीक है, विड्थ ऑफ द स्ट्रीट, ये हो गया। उसके बाद ए बी का लिखते हैं, फिर डी सी का लिखेंगे, और हम क्या लिखेंगे कि let A B be the height up to, height up to the window of the first building, window of the first building, ठीक है। ये है आपका पहला बिल्डिंग का वॉल, ये दूसरे बिल्डिंग का वॉल, ठीक है। तो ये ए बी क्या है, विंडो तक का हाइट है ना, जमीन से लेकर के विंडो तक का हाइट है, राइट। तो वह मैं लिख रही हूँ फर्स्ट बिल्डिंग, ओके। और फिर हम क्या लिखेंगे, and let D C, D C be the, वही लिखेंगे same to same, height of the, height up to the, up to the window of the second building, ठीक है। ये सेकेंड बिल्डिंग का हाइट हो गया विंडो तक का, राइट, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद अभी ये भी लिखना पड़ेगा ना ए ई और डी ई, तो यहाँ पर लिखते हैं कि and A E and D E be the two different positions Positions of the same ladder from point E. तो ये मैंने क्या लिखा, देखो मैं आपको बताती हूँ। सबसे स्टार्टिंग में मैंने क्या लिखा, ये जो बी सी है ये क्या हो गया, विड्थ ऑफ द स्ट्रीट, ठीक है, ये जो स्ट्रीट है इसका विड्थ हो गया बी सी। उसके बाद मैंने क्या लिखा, ये जो ए बी है ये क्या है, हाइट ऑफ द विंडो, ठीक है, ज़मीन से लेकर के विंडो तक का हाइट, राइट। और उसके बाद यहाँ पे डी सी क्या है, यही ज़मीन से लेकर के, अ, पूरा विंडो तक का हाइट, ओके, दूसरी बिल्डिंग का। उसके बाद यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, ए ई और डी, ये दोनों क्या है, दो अलग-अलग पोजीशंस है ना। हमने क्या किया, एक ही सीढ़ी को, सेम लैडर था ना, देखो यहाँ पे लिखा है सेम लैडर, यानी एक ही सीढ़ी को हमने क्या किया, पहले तो इस प्रकार से रखा, ठीक है, उसके पोजीशन को हमने चेंज कर दिया, पहले ऐसे फिर बाद में ऐसे, ठीक है। तो वही चीज़ मैंने लिखी हुई है, ओके, बात समझ में आई आपको। अब उसके बाद यहाँ पे जो कुछ भी है उसको लिखते हैं। देखो सबसे पहली बात तो ए बी, ए बी कितना है, 4 मीटर, तो यहाँ पर 4 मीटर लिख दिया। फिर जाके ए सी कितना है, ए सी नहीं ए ई, तो ए ई है आपका 5.8 मीटर। जो कुछ भी है उसको सबसे पहले लिख लिया कीजिए। फिर डी कितना है, 5.8 मीटर। फिर उसके बाद और कुछ है तो डी सी है ना कितना, 4.2 मीटर, राइट। तो हमें क्या करना है, बी सी का लेंथ बताना है। तो कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले तो हम ये वाला ट्रायंगल लेंगे, तो यहाँ पर लिखते हैं in triangle A B E, ठीक है, ये वाले ट्रायंगल में ए बी ई में ये जो आपका एंगल है, एंगल ए बी ई, ये कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। तो हम लोग यहाँ पर Pythagoras theorem का यूज़ कर सकते हैं ना, तो यहाँ पर लिखेंगे हम कि बाय Pythagoras theorem, ठीक है, Pythagoras theorem. तो आप लोग Pythagoras theorem तो जानते ही हैं, क्या लिखेंगे हम, ए ई का स्क्वायर यानी कि hypotenuse square which is equal to क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर प्लस बी ई का स्क्वायर, राइट। अभी वैल्यूज पुट करते हैं तो ए ई कितना है, 5.8 मीटर, तो यहाँ पे लिखते हैं 5.8 का square which is equal to A B हमें पता है क्या, जी हाँ देखो 4 का स्क्वायर प्लस बी हमें नहीं पता, यही तो फाइंड आउट करना है, राइट। अब देखो यहाँ पे 5.8 का स्क्वायर कितना होगा, तो 58, यहाँ पर 58, चलो मल्टीप्लाई करते हैं, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, और एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी सिक्स, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फिर फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी नाइन, चार छः नौ चार तेरह तीन, पॉइंट कहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पर 33.64, यहाँ पे लिख देते हैं 33.64, इसका स्क्वायर हो गया, इसका स्क्वायर आता है 16 प्लस बी ई का स्क्वायर, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। अब इसको इधर ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, 33.64 minus sixteen which is equal to B E का स्क्वायर। चलो अभी इसमें से हम 16 को माइनस कर देते हैं, तो जब 16 को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, इधर 4 6 और 13 में से 6 जाएगा तो 6, 7 8 9 10 11 12 13, 7 आ जाएगा और यहाँ पे एक 17.64, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि देयरफॉर बी ई का square which is equal to 17.64, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई।
अब उसके बाद हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर ये जो स्क्वायर है मुझे ये नहीं चाहिए, तो क्या करेंगे, taking square root on both sides. तो फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, B E which is equal to ये आ जाएगा रूट में 17.64। अब इसका स्क्वायर रूट आप पता लगाइए, तो कैसे किया जाए, चलिए इसके प्राइम फैक्टर्स हम लोग निकालते हैं, ठीक है। या फिर ऐसे ही थोड़ा सोचने की कोशिश करो ना, फोर कभी आएगा तो सेवनटीन है ना, सेवनटीन ये सिक्स फोर, तो फोर कब आ सकता है, अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सोचना पड़ेगा है ना, थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे इधर फोर कब आएगा, या फिर प्राइम फैक्टर ही करो, ठीक है, आपकी मर्जी। तो चलो प्राइम फैक्टर ही करते हैं ना आराम से। वन सेवन सिक्स फोर किससे किया जाए, तो टू से करते हैं, छोटे नंबर से, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर, ठीक है। फिर टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू। अब तो ये नहीं जाने वाला, किससे जाएगा, इलेवन से जाएगा, नहीं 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 नहीं, फोर फोर्टी वन है ना, तो फोर फोर्टी वन किसी के तो टेबल में आता है। रुकिए एक मिनट, यहाँ पे अगर मैं इसको थ्री से करूँ तो देखो थ्री वन ज़ा थ्री, इसमें से वन बचेगा, और थ्री फोर ज़ा क्या होता है ट्वेल्व होता है, इसमें से टू बचेगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन है ना, सही है ना, थ्री वन ज़ा थ्री, इसमें से वन बचा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, एकदम सही है। फिर थ्री से कर सकते हैं क्या, तो देखो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, इसमें से टू बचेगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अभी सेवन से करते हैं, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन वन ज़ा सेवन। तो देखो यहाँ पे क्या क्या आया, टू थ्री और सेवन। तो देखो two into three into seven, तीनों का मल्टीप्लाई करो, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा क्या होता है फोर्टी टू। मतलब ये जो है ना इसका स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा फोर्टी टू। अब देखो यहाँ पर पॉइंट है तो यहाँ पर आ जाएगा पॉइंट, यानी कि फोर पॉइंट टू। समझ में आया? तो यहाँ पर हम लिखेंगे therefore B E which is equal to four point two metre. Okay, तो ये देखो हमने बी का लेंथ बता दिया 4.2 मीटर। अब हमें ई सी का लेंथ फाइंड आउट करना पड़ेगा, तभी तो हम पूरा बी सी का लेंथ बता पाएंगे। तो चलिए अभी फाइंड आउट कर लेते हैं। अब आपको समझ में आता रहेगा क्या करेंगे। अभी ये वाला ट्रायंगल लेंगे और इसमें भी हम लोग Pythagoras theorem का ही यूज़ करेंगे। तो चलिए करते हैं जल्दी से। यहाँ पर लिखेंगे हम in triangle D C E, D C E में एंगल डी सी ई कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी Pythagoras theorem का हम यूज कर लेते हैं। तो क्या लिखेंगे, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, ठीक है। तो Pythagoras theorem से होगा क्या, देखो आपको बताती हूँ। हाइपोटेनियस यहाँ पर क्या है, डी है, तो डी का square which is equal to क्या हो जाएगा, D C square plus E C square. तो डी का लेंथ है 5.8, तो 5.8 का स्क्वायर, डी सी है आपका 4.2, तो यहाँ पे 4.2 का स्क्वायर प्लस ई सी का स्क्वायर। तो 5.8 का स्क्वायर कितना होगा, देखो ना यहाँ पे फाइंड आउट किया था 33.64, यहाँ पे लिख देते हैं।
ठीक, और 4.2 का स्क्वायर ये आएगा 17.64, चाहो तो करके देख लो, यही आएगा, प्लस ई सी का स्क्वायर। अब इसको इधर ले लेते हैं तो three three six four minus seventeen point six four which is equal to E C का स्क्वायर। चलो अभी माइनस करते हैं, चार में चार गया जीरो, छः में छः गया जीरो, फिर इधर पॉइंट आ जाएगा, तेरह में सात जाएगा तो कितना आता है, छः आता है, इधर एक सोलह आ गया, ठीक है, ई सी का स्क्वायर। तो देखना बड़े ध्यान से, यहाँ पर हमें मिला क्या है, देखो E C square which is equal to sixteen, ठीक है। अब ये स्क्वायर को उधर ले लो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे therefore E C which is equal to root over sixteen. अब इसको बाहर निकालो तो ई सी का लेंथ आ जाएगा फोर मीटर। समझ में आया आपको, ठीक है। अब देखो हमें यहाँ पर बी ई भी मिल गया, ई सी भी मिल गया, तो अब बी सी बड़ी आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे हम therefore B C which is equal to क्या हो जाएगा, B E plus E C, ठीक है। क्यों ऐसा, क्योंकि ये कैसा है, बी से ई और ई से सी, समझ में आया आपको। उसके बाद यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं तो बी कितना आया था, ये देखो कहाँ पर तो आया था 4.2 मीटर, यहाँ पे लिख देते हैं 4.2। ई सी कितना आया 4, दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा 8.2 मीटर। समझ में आया आपको। तो ये जो लेंथ है ना, विड्थ, ठीक है, विड्थ ऑफ द स्ट्रीट क्या हो जाएगा 4.2 मीटर। तो लास्ट में हम लोग आंसर लिख देते हैं 8.2 मीटर, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे therefore width of the street which is equal to 8.2 metre. Okay, तो ये लीजिए फाइनली हमने क्वेश्चन नंबर 10 भी कंप्लीट कर लिया। मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आया रहेगा, ठीक है। एक बार में नहीं समझा तो दोबारा से समझने की कोशिश करो, पक्का समझ में तो आएगा ही, है ना, इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। बस जो समझना था वो आपको क्वेश्चन में समझना था, एक बार आपने फिगर ड्रॉ कर लिया ना, फिर उसके आगे का आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो practice set 2.1 है वो कंप्लीट होता है। अभी इसके आगे है practice set 2.2, तो उसको भी हम लोग जल्द ही सॉल्व कर लेंगे। मैंने बोला है ना कि सब कुछ करवाऊंगी आपको, मतलब सब कुछ करवाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।